जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मुक्तक सिंह राठौड़। आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे conquest of Britishers in India, land revenue systems and British legislations, जिसमें हम मेनली देखेंगे कॉन्क्वेस्ट ऑफ बंगाल, किस तरह से ब्रिटिशर्स ने बंगाल में कॉन्क्वेस्ट किया था, कॉन्क्वेस्ट ऑफ मैसूर, किस तरह हैदर अली और टीपू सुल्तान के चैलेंज को ओवरकम करके साउथ इंडिया के अंदर ब्रिटिशर्स ने अपना डोमिनेंस सेटअप किया था, conquest of Marathas and Sikh, Marathas को डिफीट करके ब्रिटिशर्स ने सेंट्रल इंडिया और वेस्टर्न इंडिया में अपने डोमिनेंस को सेटअप किया था, एंड सिखों को डिफीट करके अंग्रेजों ने उत्तर भारत में और पंजाब के अंदर अपने डोमिनेंस को सेटअप किया था। इन सारे इलाकों को जीतने के बाद ब्रिटिशर्स ने बहुत सारे Land Revenue Systems इनकॉर्पोरेट किए थे इंडिया से मैक्सिमम टैक्स कलेक्शन करने के लिए, जो कि उनका ऑब्जेक्टिव था, और साथ ही साथ बहुत सारे लेजिस्लेशंस भी वो लेके आए थे जब उनका रूल भारत में एस्टैब्लिश हो गया था। तो ये सारे टॉपिक्स को आज के इस लेक्चर में हम कवर करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे हम लोग कॉन्क्वेस्ट ऑफ बंगाल की, लेकिन कॉन्क्वेस्ट ऑफ बंगाल से पहले एक और टॉपिक हम डिस्कस करेंगे, वो है कार्नेटिक वॉर्स। लास्ट लेक्चर में हमने ये देखा था कि किस तरह से इंडिया में यूरोपियंस का अराइवल हुआ था, पोर्चुगीज पावर आई थी, फिर उसके बाद डच पावर आई थी, ब्रिटिश पावर आई थी और फिर सबसे आखिरी में फ्रेंच पावर आई थी। लेकिन मैंने ये भी बताया था आपको लास्ट लेक्चर में कि अल्टीमेट, अ, कंपटीशन फ्रेंच पावर और ब्रिटिश पावर के बीच में था। दोनों ही इंडिया में अपनी ट्रेड मोनोपोलीज को सेटअप करना चाहते थे और इसीलिए दोनों ने ही आपस में कॉम्पीट किया था और उनकी कॉम्पीटिंग की वजह से कार्नेटिक वॉर्स हुए थे। इन कार्नेटिक वॉर्स में ब्रिटिशर्स की अल्टीमेट विक्ट्री हुई थी और इसी विक्ट्री के बाद ब्रिटिशर्स ने आगे बंगाल, मैसूर, मराठा, सिख इन सब के अगेंस्ट कॉन्क्वेस्ट करी थी। तो एक बार इन अ नटशेल अपन ये देखते हैं कि कार्नेटिक वॉर्स में एक्चुअली हुआ क्या था। कार्नेटिक वॉर्स उन वॉर्स की सीरीज को कहा जाता है जो कि कार्नेटिक के एरिया में लड़े गए थे। कार्नेटिक का एरिया आज के तमिलनाडु का नॉर्दर्न एरिया और आंध्र प्रदेश का साउथ ईस्टर्न एरिया एडजॉइनिंग है। यहां पर अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में कुछ लड़ाइयां और झड़पें हुई थी जिन्हें कार्नेटिक वॉर्स कहा जाता है। तीन कार्नेटिक वॉर्स लड़े गए थे 1748 से लेके 1763 के बीच, जिसमें पहला कार्नेटिक वॉर 1746 से 1748 के बीच में लड़ा गया था। क्यों लड़ा गया था? जब ब्रिटिशर्स और फ्रेंच पावर शुरू में भारत में आए थे तो शुरू में ये एक दूसरे को हेल्प करते थे, क्योंकि एक फॉरेन लैंड में थी दो बड़ी पावर्स, दोनों ही यूरोपियन थी, तो एक दूसरे को हेल्प करते थे, एक दूसरे को कोऑपरेट करते थे। लेकिन जैसे जैसे पॉलिटिक्स गहराती गई भारत के अंदर, दोनों ही पावर्स ट्रेड मोनोपोलीज तलाशने लग गई और फिर उन दोनों के बीच धीरे धीरे कंपटीशन बढ़ती गई। तो एक तो ये भी वजह थी कार्नेटिक वॉर्स होने की, लेकिन हर कार्नेटिक वॉर की अपनी एक यूनिक वजह भी थी, इमीडिएट कॉज भी था। उसी प्रोसेस में जो फर्स्ट कार्नेटिक वॉर था उसका इमीडिएट कॉज था Austrian war of succession. Austria जो कि यूरोप के मेन लैंड के अंदर एक बहुत बड़ी कंट्री हुआ करती है और उस समय वो ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर हुआ करता था। तो ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर का बड़ा इंपॉर्टेंस था यूरोप में। अब ऑस्ट्रिया का नया रूलर कौन बनेगा, इसको लेकर फ्रेंच और ब्रिटिश पावर की राइवलरी हो गई, क्योंकि ब्रिटिश जिस कैंडिडेट को फेवर कर रहे थे, फ्रेंच उसके ओपोनेंट को फेवर कर रहे थे। तो इनिशियली ये लड़ाई यूरोप में हुई थी, लेकिन इसका असर भारत में भी देखा गया और भारत में भी ब्रिटिश और फ्रेंच पावर इसी वजह से पहली बार एक दूसरे के आमने सामने आती है, लड़ाई होती है। लड़ाई में फ्रांसीसियों को अपर हैंड होता है। हालांकि लड़ाई इनकंक्लूसिव थी, इनडिसाइसिव थी, लेकिन इसमें अपर हैंड फ्रेंच पावर को होता है और इस लड़ाई का अंत होता है treaty of Aix la Chapelle से, जो कि फ्रांस में साइन की गई थी। और इस ट्रीटी के साथ में तय किया जाता है कि मद्रास, जो कि ब्रिटिशर्स का एक स्ट्रॉन्ग होल्ड था और फ्रेंच पावर ने इस लड़ाई में उसको जीतकर अपने कब्जे में ले लिया था, वो ब्रिटिशर्स को वापस दिया जाता है, क्योंकि यूरोप और नॉर्थ अमेरिका के अंदर भी दोनों के बीच में कुछ लड़ाइयाँ चल रही थी और वहाँ पे फ्रेंच पावर को लॉसेज हुए थे। तो वहाँ पे कुछ लॉसेज फ्रेंच पावर को, कुछ एरियाज जो फ्रेंच पावर ने लूज कर दिए थे उनको वापस दिए गए थे। तो उसके बदले में फ्रेंच पावर ने भारत में जो मद्रास जीता था वो भी ब्रिटिशर्स को वापस कर दिया। तो ये लड़ाई बराबरी पे ख़त्म होती है, लेकिन फिर ज़्यादा वक्त होता नहीं है और दूसरी बार फिर ये भिड़ जाते हैं 1749 से लेके 1754 के बीच में। और इस बार इस लड़ाई की वजह होती है Hyderabad war of succession. Bharat का एक स्टेट जो हैदराबाद था, आज तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के इलाके थे वो, लेकिन उस समय उसको हैदराबाद का राज्य कहा जाता था। हैदराबाद के राज्य में वहाँ के रूलर चिन किलिच खान की डेथ के बाद में अगेन वहाँ पे भी वॉर ऑफ सक्सेशन शुरू हो गया, नासिर जंग और मुजफ्फर जंग के बीच में। और यहाँ पर भी वही सिचुएशन प्रिवेल हुई कि ब्रिटिशर्स चाहते थे कि नासिर जंग रूलर बन जाए, फ्रेंच चाहते थे कि मुजफ्फर जंग रूलर बन जाए। दोनों के अपने अपने इंटरेस्ट थे क्योंकि दोनों के फ्रेंड्स अलग अलग थे। तो फ्रेंच चाहते थे कि उनका जो फ्रेंड है वो रूलर बन जाए हैदराबाद का, तो फ्रेंच पावर को ट्रेड में बेनिफिट होगा, और ब्रिटिशर्स भी ऐसा ही चाहते थे कि उनका फ्रेंड रूलर बन जाए हैदराबाद का, जिससे कि ब्रिटिश पावर को बेनिफिट हो ट्रेड में। और इसीलिए अपने अपने कैंडिडेट को जितवाने के लिए दोनों भिड़ गए आपस में। ये लड़ाई भी इनकंक्लूसिव होती है, लेकिन इस लड़ाई में ब्रिटिशर्स को बहुत ज़्यादा अपर हैंड मिल जाता है और इस लड़ाई का एंड होता है ट्रीटी ऑफ पौंडीचेरी से, क्योंकि अब फ्रेंच पावर और ब्रिटिश पावर एक दूसरे के काफ़ी ज़्यादा राइवल हो चुके थे और इसीलिए जल्दी ही तीसरी लड़ाई शुरू होती है दोनों के बीच में, जिसे थर्ड कार्नेटिक वॉर कहा जाता है, जो 1756 से लेके 1763 के बीच शुरू होती। ये वो फेज था जब ब्रिटिश और फ्रेंच पावर ना सिर्फ भारत में बल्कि भारत के बाहर यूरोप में और नॉर्थ अमेरिका में भी लगातार कॉलोनीज को एक्सपैंड करने के लिए एक दूसरे से लड़ाई कर रहे थे। और इसीलिए नॉर्थ अमेरिका में दोनों के बीच में एक बहुत लंबी लड़ाई शुरू हो चुकी थी जिसको सेवन इयर्स वॉर कहा जाता था। उसी सेवन इयर्स वॉर के प्रोसेस में भारत में भी इनके बीच में लड़ाइयाँ होती है और इस बार ब्रिटिशर्स पूरी तरह से फ्रेंच पावर को डिफीट कर देते हैं और फ्रेंच पावर को पौंडीचेरी के अलावा अपने सारे मेजर सेटलमेंट्स ब्रिटिशर्स को हैंड ओवर करने पड़ते हैं। 1763 में ये लड़ाई खत्म होती है ट्रीटी ऑफ पेरिस के द्वारा। इस लड़ाई में, इस थर्ड कार्नेटिक वॉर में एक बैटल लड़ा जाता है जो सबसे डिसाइसिव बैटल था और उस डिसाइसिव बैटल का नाम हुआ करता था, यहां पे मैं लिख देता हूं, बैटल ऑफ वोंडीवॉश, जो 1760 में लड़ा गया था। तो जो थर्ड कार्नेटिक वॉर था, उस थर्ड कार्नेटिक वॉर की प्रोसेस में जो आखिरी लड़ाई लड़ी गई थी भारत में, वो 1760 में लड़ी गई थी। हालांकि सेवन इयर्स वॉर तीन साल और चला, लेकिन भारत में कोई लड़ाई नहीं होती, वो सारी लड़ाइयाँ नॉर्थ अमेरिका में उनके बीच में हो रही थी। और तमाम तमाम जगहों पर लड़ाई करने के बाद में इनके बीच में पेरिस की ट्रीटी होती है, जिसके हिसाब से मैंने आपको बताया कि फ्रेंच पावर को अपने सारे ट्रेडिंग पोस्ट और सेटलमेंट्स ब्रिटिशर्स को हैंड ओवर करने पड़ते हैं, उनके पास सिर्फ रह जाता है पौंडीचेरी। तो इसी के साथ ये तय हो जाता है कि अब ब्रिटिश पावर भारत में ट्रेड मोनोपोली एक्वायर करेगी और फ्रेंच पावर एक सबॉर्डिनेट या छोटी मोटी पावर बनके सिर्फ पौंडीचेरी तक लिमिटेड रहेगी। और यहीं से ब्रिटिशर्स की ब्रिटिशर्स को इस बात का भी रियलाइजेशन होता है कि हमारी छोटी लेकिन well equipped, well trained and disciplined armies बड़ी बड़ी इंडियन आर्मीज को डिफीट कर सकती है, क्योंकि सेकंड और थर्ड और ख़ास तौर पे सेकंड सेकंड कार्नेटिक वॉर के दौरान ब्रिटिशर्स के मुकाबले कई इंडियन ट्रूप से भी हुए थे और ब्रिटिशर्स ने बहुत इफेक्टिवली उनको डिफीट किया था। तो उनको इस बात का भी सेंस हो जाता है कि हमारी मिलिट्री स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है, भले हमारे पास छोटी आर्मीज़ है लेकिन फिर भी हम बड़ी बड़ी इंडियन पावर्स को डिफीट कर सकते हैं। और यही सेंस जब ब्रिटिशर्स को होता है तो उसको हम कहते हैं कि खून मुंह में लग गया ब्रिटिशर्स के, और उसके बाद वो इकोनॉमिक या उसके बाद वो ट्रेड डोमिनेंस के साथ साथ पॉलिटिकल डोमिनेंस भी सेटअप करने की प्रोसेस में शुरुआत कर देते हैं भारत के अंदर। और इसी प्रोसेस में वो जो पहला सूबा होता है जिसको ब्रिटिशर्स जीतते हैं वो होता है बंगाल का सूबा। <clears throat> 1757 में कॉन्क्वेस्ट ऑफ बंगाल होती है ब्रिटिशर्स की। <clears throat> Bengal was an autonomous region under the Mughals which was ruled by Nawab Ali Vardi Khan, and after his death in 1756 he was succeeded by his grandson Siraj-ud-Daulah, who was young and inexperienced. अब यहाँ पे सिचुएशन ये होती है कि बंगाल, पहले तो मैं आपको बंगाल के बारे में कुछ बता दूं कि बंगाल वैसे तो मुगल एम्पायर का ही एक प्रोविंस हुआ करता था, लेकिन बंगाल 1717 के बाद से ही मुगल एम्पायर के वीक होते ही ऑटोनॉमस हो गया था और बंगाल का एक नया नवाब बन गया था जो बंगाल को रूल करता था। वहां से कलेक्ट किए हुए टैक्स का एक हिस्सा मुगलों को दे देता था, लेकिन अब उसकी पूरी अथॉरिटी बंगाल के ऊपर हो गई थी। वो पहला नवाब मुर्शिद कुली खान था। मुर्शिद कुली खान जिसने मुर्शिदाबाद कैपिटल भी बनाई थी, बंगाल का पहला स्वतंत्र नवाब बना था, although under the umbrella of Mughal empire, but फिर भी बंगाल को काफ़ी ऑटोनॉमी थी। बंगाल आज का वेस्ट बंगाल, आज का बांग्लादेश, आज के उड़ीसा के कुछ हिस्से, बिहार झारखंड के हिस्से को मिलकर बनता था। और ये जो बंगाल हुआ करता था ये बहुत रिच प्रोविंस हुआ करता था, क्योंकि यहाँ पे एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस किया जाता था, सॉइल बहुत ज़्यादा फर्टाइल थी, वाटर की availability all round the year होती थी, तो यहाँ से टैक्स बहुत जनरेट होते थे। इसीलिए ब्रिटिशर्स भी इस इलाके में अपने फोर्ट्स को बना के अपनी मिलिट्री प्रेजेंस को बढ़ा रहे थे। फिर मुर्शिद कुली खान के बाद कई रूलर्स उनको सक्सीड करते हैं और उसी प्रोसेस में अली वर्दी खान नाम का एक रूलर आता है। अब तक बंगाल में सब कुछ ठीक चल रहा था। अली वर्दी खान की डेथ के बाद में उसका ग्रैंडसन जिसका नाम सिराजुद्दौला था वो बंगाल का नया नवाब बनता है, जो कि उम्र में छोटा होता है, 20-21 साल का होता है, इनएक्सपीरियंस्ड होता है। और इसीलिए उसके खुद के दरबार के कई नोबल मैन अब ये एम्बिशन बना लेते हैं कि हम भी रूलर बन सकते, अगर हम किसी तरह से सिराजुद्दौला को अपने रास्ते से हटा दे तो हम खुद रूलर बन सकते। और उनमें सबसे प्रोमिनेंट था मीर जाफर। मीर जाफर अपने साथ में बंगाल के कई डिग्निफाइड लोगों को मिला लेता है, कई बड़े कमांडर्स को मिला लेता है, खादिम खान को मिला लेता है, राय दुर्लभ को मिला लेता है, जगत सेठ को मिला लेता है, सेठ माणिक चंद्र को मिला लेता है, सेठ अमीचंद को मिला लेता है। तो ये बड़े बड़े बैंकर्स और बड़े बड़े कमांडर्स मिलके सिराजुद्दौला के अगेंस्ट कॉन्स्पिरेसी करने लगते हैं। पैरेलली सिराजुद्दौला ब्रिटिशर्स को फोर्टिफिकेशन करने से भी रोक रहा था और इसीलिए ब्रिटिशर्स भी सिराजुद्दौला के दुश्मन हो जाते हैं। तो ब्रिटिशर्स और मीर जाफर और उसकी पार्टीज मिलकर एक अलायंस बना लेते हैं सिराजुद्दौला के अगेंस्ट। मीर जाफर और उसके कमांडर्स छुपकर सिराजुद्दौला के अगेंस्ट कॉन्स्पिरेसीज रच रहे थे, जिसकी इंफॉर्मेशन अनफॉर्चुनेटली सिराजुद्दौला को कभी नहीं लग पाई और जब लगी तब तक बहुत देर हो चुकी थी। और ब्रिटिशर्स ओपनली सिराजुद्दौला को अपोज कर रहे थे नए फोर्टिफिकेशंस बना के। इसीलिए सिराजुद्दौला ने ब्रिटिशर्स के ऊपर नकेल कसने के लिए उनके ऊपर हमला कर दिया। जो आज कलकत्ता या कोलकाता का इलाका है, वहां पर अलीनगर नाम की जगह पर सिराजुद्दौला की सेना ने हमला कर दिया। ब्रिटिशर्स को फोर्टिफिकेशंस बनाने से रोकने के लिए कई वार्निंग्स दी गई, लेकिन जब ब्रिटिशर्स ने फोर्टिफिकेशंस बनाने से अपने आप को नहीं रोका तो सिराजुद्दौला ने हमला कर दिया। अचानक हुए इस हमले में ब्रिटिशर्स मुकाबला नहीं कर सके और अलीनगर की लड़ाई में ब्रिटिशर्स की हार होती। लेकिन उसके बाद एक बहुत बड़ा इंसिडेंस होता है जिसकी वजह से टाइड्स एकदम बदल जाते हैं और इस इंसिडेंस को कहा जाता है ब्लैक होल इंसिडेंस। इस फोटोग्राफ में आपको दिखाई दे रहा है बहुत सारे लोग एक कमरे के अंदर बंद हैं और एक छोटा सा विंडो है जिससे कि वो बाहर देखने की कोशिश कर रहे हैं। अलीनगर की लड़ाई जीतने के बाद सिराजुद्दौला के सोल्जर्स और कमांडर्स ने बहुत सारे अंग्रेज प्रिजनर्स को, जिनमें बहुत सारी लेडीज भी थीं, बच्चे भी थे और इन, उनके इंडियन सर्वेंट्स भी थे, कुछ यूरोपियंस भी थे, उन 146 लोगों को एक ही कमरे, एक छोटे से कमरे के अंदर बंद कर दिया रात भर के लिए। और सुबह जब उस कमरे के ताले को खोला गया तो पाया गया कि 146 में से 123 ब्रिटिशर्स की और उनके इंडियन सर्वेंट्स की डेथ हो चुकी है। ये एक बहुत बड़ा इंसिडेंस था। इस इंसिडेंस ने ब्रिटिशर्स को हिला के रख दिया था और ब्रिटिशर्स को बहुत एनरेज भी कर दिया था कि हमारे लोगों के साथ में इतना इनह्यूमन ट्रीटमेंट सिराजुद्दौला ने किया। तो वो जो जीती हुई लड़ाई थी, अचानक उसमें साइकोलॉजिकल डिसएडवांटेज सिराजुद्दौला को हो गया और ब्रिटिशर्स इतने एनरेज्ड हो गए कि रॉबर्ट क्लाइव और एडमिरल वॉटसन ने मद्रास से सीधा एक मार्च किया और वो मार्च करके बंगाल पहुंच गए सिराजुद्दौला को चैलेंज करने के लिए। अब सिराज जो इस लड़ाई को जीत चुका था, लेकिन इस इंसिडेंस के साथ उसने ब्रिटिशर्स को इतना एनरेज कर दिया था कि उन्होंने पूरी ताकत से सिराजुद्दौला के अगेंस्ट लड़ाई करी। यह लड़ाई के लिए आगे आए। अब सिराज समझ गया कि अब उसकी हार हो सकती, इसीलिए ब्रिटिशर्स के आने से पहले ही वो अलीनगर को छोड़ के वापस पीछे चला गया। तो रॉबर्ट क्लाइव जब यहाँ पे आया और रॉबर्ट क्लाइव ने देखा कि दुश्मन तो है ही नहीं यहाँ पे लड़ाई करने के लिए, तो रॉबर्ट क्लाइव ने फिर सिराजुद्दौला को कहा कि आप ट्रीटी साइन करो हमारे साथ में। और उसके बाद में ये ट्रीटी होती है जिसे कहा जाता है ट्रीटी ऑफ अलीनगर।
It was signed when British counter-attacked under Robert Clive and Admiral Watson. Siraj was pushed back from Alinagar and forced to sign the treaty according to which the Britishers were promised all the privileges and fortification of Calcutta. तो उस समय जैसे ही एडमिरल वॉटसन और रॉबर्ट क्लाइव वहाँ पे पहुँचते हैं, सिराज पीछे हट जाता है। फिर इनके बीच में ट्रीटी होती है। ट्रीटी की शर्तें ये रखी जाती है कि 1717 में फर्रुख सियार नाम के मुगल बादशाह के दौर में जो भी ट्रेड प्रिविलेजेस बंगाल में ब्रिटिशर्स को दिए गए थे वो कायम रहेंगे, ब्रिटिशर्स अपने फोर्टिफिकेशन को बनाते रहेंगे। और ये भी रखा गई, ये भी शर्त रखी गई कि दोनों ही एक दूसरे के दुश्मनों की मदद नहीं करेंगे। लेकिन इस ट्रीटी को दोनों तरफ से वायलेट किया गया। ब्रिटिशर्स ने भी मीर जाफर के साथ मिलके सिराजुद्दौला के अगेंस्ट कॉन्स्पिरेसी को कंटिन्यू किया और सिराजुद्दौला ने भी ब्रिटिशर्स की पावर्स को डील करने के लिए फ्रेंच पावर से दोस्ती कर ली। अब ये सब कुछ कब हो रहा है? 1756 में हो रहा है। ये वही वक्त है जब थर्ड कार्नेटिक वॉर शुरू हो चुका था, सेवन ईयर वॉर चल रहा था ब्रिटिश फ्रेंच के बीच में। तो फ्रेंच इस समय ब्रिटिशर्स के बहुत बड़े दुश्मन थे और जो सिराज ने फ्रांसीसियों से दोस्ती कर ली तो ब्रिटिशर्स ने माना कि आपने हमारे दुश्मनों से दोस्ती कर ली और इसीलिए आपने ट्रीटी को वायलेट कर दिया और अब लड़ाई होकर रहेगी। और फिर होता है बैटल ऑफ प्लासी 1757 में। The battle was fought in June 57, ये जून 1757, in which due to the conspiracy of Mir Jafar and others Siraj was defeated easily and later killed. इस, इस लड़ाई में मीर जाफर, खादिम खान, राय दुर्लभ और मोहन लाल, मीर मदान खान, ये कमांडर्स थे सिराजुद्दौला के, जो बहुत बड़ी आर्मी लेके आए थे पल-, प्लासी के मैदान में। लेकिन उसके बाद भी ये हार गए। उसके मुकाबले रॉबर्ट क्लाइव के पास सिर्फ 8000 सैनिक थे। तो क्यों हार गए? इसीलिए हार गए कि मोहनलाल और मीर मदान खान तो लॉयल थे सिराजुद्दौला के लिए और उसके लिए लड़े भी इस लड़ाई में, लेकिन राय दुर्लभ, खादिम खान और मीर जाफर, इन सब ने बिट्रेयल किया और बैटलफील्ड छोड़कर चले गए, जिसकी वजह से सिराज की हार हो गई और इन्होंने सिराज को भी मिसगाइड किया और उसको भी बैटलफील्ड से निकलवा दिया, जिससे कि बैटलफील्ड में अंग्रेज़ों के सामने कोई ओपोनेंस ही नहीं बची शुरुआती मुठभेड़ के बाद। मीर मदान खान की डेथ होती है इस लड़ाई के अंदर और मोहनलाल किसी तरह से सिराजुद्दौला को बचा के निकाल के ले जाते हैं। लेकिन इस लड़ाई में हार के बाद जब सिराज को इस बात का रियलाइजेशन होता है कि मेरे साथ बिट्रेयल किया मेरे ही कमांडर्स ने, तो अब वो मदद के लिए नवाब शुजाउद्दौला जो अवध के नवाब थे उनके पास जा रहा होता है। लेकिन रास्ते में ही मीर जाफर का बेटा मीर मीरान उनको पकड़ लेता है और उनको पकड़ के उनकी हत्या कर देता है। इसी के साथ में सिराज वाइप आउट हो जाता है as a Nawab of Bengal और उसकी जगह नया नवाब बनाया जाता है मीर जाफर को।
और मीर जाफर नया नवाब तो बन जाता है, लेकिन मीर जाफर सिर्फ एक पपेट नवाब बन के रह जाता है, जो बाद में मीर जाफर को भी <clears throat> रियलाइज होता है, लेकिन अगेन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। इसके बाद में हम बात करते हैं कि किस तरह बंगाल के इलाके में डोमिनेंस सेटअप करने के बाद ब्रिटिशर्स ने साउथ इंडिया के इलाके में भी अपने डोमिनेंस को सेटअप किया। साउथ इंडिया के अंदर जो मेजर पावर ब्रिटिशर्स को, अ, चैलेंज कर रही थी वो पावर थी मैसूर की पावर। ज़रा पहले मैसूर की लोकेशन को देखते हैं। आज जो ये साउथ इंडिया के कर्नाटक, कुछ केरल के इलाके और तमिलनाडु के कुछ इलाके मिलकर ये राज्य बनता था, जिसको हम उस समय मैसूर राज्य कहते थे, और आजकल ज़्यादातर ये हिस्सा कर्नाटक के इलाके में आता है। The kingdom of Mysore was originally ruled by Wadiyar dynasty. Originally तो ये इलाका वाडियार डायनेस्टी के द्वारा रूल किया जाता था, लेकिन इस वक्त यानी कि एटीन्थ सेंचुरी के सेकेंड हाफ में वाडियार डायनेस्टी के रूलर कृष्णराज वाडियार काफ़ी वीक हो चुके थे, और इसीलिए उन्हीं का एक कमांडर जिसका नाम हैदर अली था, उसने सारे राज्य की बागडोर अपने हाथ में ले ली और अपने हाथ में बागडोर लेने के बाद मैसूर की मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग किया और मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग करके ब्रिटिशर्स से हेड ऑन कोलिजन किया। इनिशियली हैदर अली ब्रिटिशर्स से दोस्ती करना चाहता था, लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि हैदर अली के दुश्मनों से ब्रिटिशर्स की पहले ही दोस्ती थी और इसलिए ब्रिटिशर्स ने हैदर अली के दोस्ती के प्रस्ताव के ऊपर कोई रिस्पॉन्स नहीं किया। जिसके बाद हैदर अली ने ये मान लिया कि ब्रिटिशर्स मेरे राइवल हैं। वो एक बात समझता था कि या तो ब्रिटिशर्स दोस्त हो सकते हैं या दुश्मन हो सकते हैं, ब्रिटिशर्स इन दोनों के बीच में कहीं नहीं हो सकते, क्योंकि ब्रिटिशर्स भी एम्बिशियस थे अपने रूल को फैलाने के लिए और सिराजुद्दौला और हैदर अली भी एम्बिशियस था मैसूर की पावर को बढ़ाने के लिए, और इसीलिए इनके बीच में तीन लड़ाइयाँ होती है, जिसमें पहली लड़ाई होती है जिसे फर्स्ट एंग्लो मैसूर वॉर कहा जाता है। इसकी वजह यह होती है, ये लड़ाई 1660, 1767 से लेके 1769 के बीच में होती। ऑब्जेक्टिव इसका था हैदर अली का एम्बिशन कार्नेटिक रीजन में, यानी कि तमिलनाडु के नॉर्दर्न और आंध्र प्रदेश के साउथ ईस्टर्न रीजन में अपने आप को एक्सपैंड करना। लेकिन अंग्रेज़ों का दोस्त होता है वहाँ का नवाब, और इसलिए अंग्रेज़ उसकी मदद के लिए आगे आते हैं, और इसी के साथ में पहली लड़ाई शुरू होती जो लगभग दो साल तक चलती है। इसका रिजल्ट था कि war decisive, war ended with indecisiveness but upper hand of Hyder Ali. पहली बार भारत में अंग्रेज़ों को कोई चुनौती मिली थी। इस लड़ाई में हैदर अली ने कई युद्ध जीते थे और ब्रिटिशर्स के ऊपर अपर हैंड गेन किया था, लेकिन कुछ युद्ध ब्रिटिशर्स ने भी जीते थे, जिसकी वजह से लड़ाई इनडिसाइसिव होती है and it ended with the treaty of Madras. आपको इन लड़ाइयों में क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं वो ट्रीटीज के हिसाब से पूछ लिए जाते हैं या साल के हिसाब से पूछ लिए जाते हैं, तो आपको बहुत अच्छे से याद रखना है कि इस तरह की जो लड़ाइयाँ होती है वो कौन सी ट्रीटीज से एंड हुई थी। तो पहला एंग्लो मैसूर वॉर मद्रास की ट्रीटी के साथ में एंड होता है, लेकिन लगभग 11 साल बाद एक बार फिर इनके बीच में लड़ाई होती है। अच्छा, मद्रास की ट्रीटी क्या कह रही थी? मद्रास की ट्रीटी ये कह रही थी कि ब्रिटिशर्स और हैदर अली ये दोनों अब एक दूसरे की फ्रेंडली, एक दूसरे के साथ फ्रेंडली टर्म्स पे रहेंगे और जब भी एक दूसरे को मदद की, की ज़रूरत होगी तो एक दूसरे को मदद भी करेंगे। यहाँ पे 1771 में मराठों का एक बहुत बड़ा हमला होता है हैदर अली के ऊपर और इस समय हैदर अली अंग्रेज़ों की मदद लेना चाहता था, लेकिन अंग्रेज़ों ने मराठों के अगेंस्ट हैदर अली की मदद नहीं करी और इसी के साथ हैदर अली ने मान लिया कि अंग्रेज़ों ने जो मद्रास की ट्रीटी साइन करी थी वो ट्रीटी उन्होंने अपनी तरफ से वायलेट कर दी और इसीलिए हैदर अली ने भी अपने मन में इस ट्रीटी को रद्द कर दिया। 1780 में हैदर अली को इस बात का रियलाइजेशन होता है कि अगर हमको ग्रो करना है, मिलिटरीली ग्रो करना है, इकोनॉमिकली ग्रो करना है, तो जिस तरह का इंडस्ट्रियलाइजेशन यूरोप के अंदर आया है उसी तरह के इंडस्ट्रियलाइजेशन को मैसूर के अंदर भी लेके आना है और उस वो तभी आ सकता है जब हम किसी फॉरेन पावर की मदद लें। अब ब्रिटिशर्स तो मदद करने वाले नहीं थे, तो हैदर अली फ्रांसीसियों की मदद लेता है और फ्रांसीसियों के दल को अपने राज्य में बुला के माहे नाम के एक पोर्ट में उनको अथॉरिटी दे देता है कि यहाँ पे आप अपनी फैक्ट्री सेटअप करो और हमको भी इंडस्ट्रियलाइजेशन में हेल्प करो। इससे अंग्रेज नाराज हो जाते हैं। अंग्रेज हैदर अली से ये कहते हैं कि हमने तो ये ट्रीटी साइन करी थी कि एक दूसरे के दुश्मनों की मदद नहीं करेंगे और तुमने तो हमारे दुश्मनों यानी कि फ्रांसीसियों को बुला के पूरा का पूरा एक पोर्ट दे दिया। तो हैदर अली भी ब्रिटिशर्स से कहते हैं कि भाई जब मराठे हमारे ऊपर हमला करने वाले थे तब तुम कहाँ थे, हमें दोस्त बुलाने वाले उस वक्त कहाँ थे जब हमारे ऊपर खतरा मंडरा रहा था, तो तुमने तब भी ट्रीटी का मान नहीं रखा, तो अब ये ट्रीटी का कोई औचित्य ही नहीं रह गया। और इसीलिए ब्रिटिशर्स और हैदर अली एक बार फिर लड़ाई करते हैं और इस बार होता है सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर जो 1780 से लेकर सत्रह सौ चौरासी के बीच में होता है। यहाँ पे हैदर अली और टीपू सुल्तान जो कि उसका बेटा था, ये दोनों मिलके शुरुआती दो साल में कंप्लीट अपर हैंड ले लेते हैं ब्रिटिशर्स के ऊपर और ब्रिटिशर्स को कई लड़ाइयों में डिफीट भी करते हैं। लेकिन 1782 में कैंसर की वजह से हैदर अली की डेथ हो जाती और उस डेथ के बाद में टीपू सुल्तान कमज़ोर पड़ जाता है और ब्रिटिशर्स इस बात का पूरा फायदा उठा के लड़ाई के टाइड को चेंज कर देते हैं। और 1782 से लेके 1784 के बीच का जो फेज था, इस फेज में ब्रिटिशर्स डोमिनेट कर लेते हैं इस लड़ाई के अंदर और कई लड़ाइयाँ जीत के इस लड़ाई को इनडिसाइसिव बना देते हैं। इस लड़ाई का एंड होता है ट्रीटी ऑफ मैंगलोर से, जिसमें, जिसको हम कहते हैं इंग्लिश में कि स्टेटस को मेंटेन्ड होता है, यानी कि जैसी परिस्थिति लड़ाई के पहले थी वापस वैसी ही बन जाती है। फिर होता है थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर, जो 1789 से 1791 के बीच में होता है। इसकी वजह क्या होती है? Tipu Sultan by this time had become a very powerful ruler, लेकिन टीपू सुल्तान एक्सपेंशनिस्ट भी था और टीपू सुल्तान ने मैसूर के किंगडम को एक्सपैंड करने के लिए त्रावणकोर नाम के राज्य के ऊपर हमला कर दिया, जो आज के केरल का इलाका है। त्रावणकोर का राज्य अंग्रेजों का दोस्त था और जैसे ही टीपू सुल्तान ने त्रावणकोर के ऊपर हमला किया, त्रावणकोर ने मदद की गुहार अंग्रेजों से लगाई और अंग्रेज मदद के लिए आते हैं त्रावणकोर की। और इसी के साथ में टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के बीच में तीसरी लड़ाई शुरू होती है, जिसको थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर कहा जाता है। इसका नतीजा होता है कि अंग्रेजों की पूरी जीत हो जाती टीपू सुल्तान के ऊपर, क्योंकि इस लड़ाई में अंग्रेजों ने अपने साथ में हैदराबाद के निज़ाम और मराठों को भी मिला लिया था। त्रावणकोर तो पहले ही लड़ रहा था टीपू सुल्तान से, अंग्रेज भी आ गए थे, हैदराबाद और मराठों को भी बुला लिया गया था। तो टीपू चारों तरफ से घेर लिया जाता है और अच्छी मिलिट्री स्ट्रेंथ होने के बाद भी टीपू की यहाँ पे हार होती। टीपू की हार के साथ ही बहुत ही ह्यूमिलिएटिंग ट्रीटी टीपू को साइन करनी पड़ती है, जिसको कहते हैं ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम। इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग टीपू को आधा राज्य अंग्रेजों को देना पड़ता है, जो अंग्रेज हैदराबाद के निज़ाम और मराठे आपस में डिवाइड कर लेते हैं। साथ ही साथ टीपू को कई करोड़ रुपए की वॉर रिपेरेशंस भी पे करने पड़ते हैं, क्योंकि अंग्रेज टीपू के ऊपर आरोप लगाते हैं कि आपने युद्ध की शुरुआत करी और इस युद्ध का हर्जाना भी अब आपको देना पड़ेगा। तो टीपू को पूरी तरह से बैंकरप्ट कर देते हैं अंग्रेज और आधा राज्य भी छीन लेते हैं। तो यहाँ पे मैसूर की पावर के लिए एक बहुत ही मेजर सेटबैक होता है, जिसके बाद वो कभी भी दोबारा राइज नहीं कर पाती। लेकिन फिर भी एक लड़ाई और होती है <coughs> जिसका नाम होता है फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर, जो 1799 में शुरू होकर खत्म हो जाती है। जब मैसूर कमजोर हो ही गया था, टीपू सुल्तान जिसको कहा जाता था शेरे Mysore, the tiger of Mysore, third Anglo Mysore war के बाद में अंग्रेज बड़ी शान से कहते थे कि मैसूर के इस शेर के दांत और नाखून हमने निकाल दिए हैं, यानी कि we have made the tiger of Mysore teethless and clawless.
तो अब वो टीथलेस एंड क्लॉलेस टाइगर ज्यादा से ज्यादा रोर कर सकता था, लेकिन नुकसान नहीं पहुंचा सकता था। तो फिर फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर होता ही क्यों है? वो इसलिए होता है क्योंकि 1799 में फ्रेंच रेवोल्यूशन का एंड होता है और फ्रेंच रेवोल्यूशन के एंड के साथ ही नेपोलियन का राइज होता है फ्रांस में, जो कि एक एक्सपेंशनिस्ट था, जो कि एक कॉन्करर था और यूरोप में बहुत बड़ा चैलेंज बन गया था ब्रिटिशर्स के लिए। यही नेपोलियन टीपू की मदद करने के लिए भी तैयार था और अंग्रेज इससे बड़े परेशान हो गए कि अगर नेपोलियन की मदद टीपू को मिल गई तो ये भारत में हमारे लिए बहुत बड़ी मुसीबतें क्रिएट कर सकता है। और इसीलिए अंग्रेज़ों ने इमीडिएटली डिसाइड किया कि वो टीपू को दोबारा राइज होने नहीं देंगे, नेपोलियन से उसकी मदद या उसका यूनियन नहीं होने देंगे। और इसके लिए नेपोलियन को तो कुछ नहीं कर सकते थे, लेकिन टीपू जो कमज़ोर हो चुका था उसके ऊपर हमला करके उसको हरा सकते थे। और अंग्रेज़ों ने इसीलिए अचानक हमला कर दिया टीपू के ऊपर, इससे पहले कि टीपू नेपोलियन से दोस्ती करे, नेपोलियन को यहाँ बुलाए, नेपोलियन की आर्मी आए और ये अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई करें, इतना मौका ही क्यों देना दुश्मन को। इसीलिए अंग्रेज़ों ने टीपू सुल्तान के ऊपर श्रीरंगपट्टनम में हमला कर दिया और इस हमले में लड़ते लड़ते टीपू मारा गया, जिसके साथ ही ये लड़ाई भी ख़त्म होती है। और इसी के साथ जो मैसूर का बचा हुआ हिस्सा था वो पुरानी वाडियार डायनेस्टी के रूलर्स को, उनके डिसेंडेंट्स को दे दिया जाता है और अब मैसूर ब्रिटिशर्स का एक एलाय बन जाता है, एक फ्रेंडली और लॉयल स्टेट बन जाता है। इसी के साथ मैसूर का चैलेंज ख़त्म हो जाता है और साउथ इंडिया के अंदर भी ब्रिटिशर्स का डोमिनेंस सेटअप हो जाता है। एक बहुत बड़ी पावर जो अभी भी ब्रिटिशर्स के लिए बहुत बड़ा चैलेंज थी वो सेंट्रल और वेस्टर्न इंडिया में मौजूद मराठे थे और मराठों के साथ में अंग्रेज़ों की कई लड़ाइयाँ होती हैं। लेकिन मराठों की अंग्रेज़ों से लड़ाई क्यों होती है, उसकी वजह क्या होती है, उसको समझने के लिए पहले हम ये समझेंगे कि पानीपत की लड़ाई में डिस्ट्रक्शन के बाद मराठों का क्या होता है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि Marathas suffered political leadership crisis, क्योंकि बहुत सारे commanders third battle of Panipat में मराठों के वीर गति को प्राप्त हो गए थे और इसीलिए लीडरशिप क्राइसिस डेवलप हो गया था मराठों में। Soon this vacuum was filled by Madhav Rao, a young Peshwa, Nana Fadnavis and Mahadji Scindia and Ahilyabai Holkar. लेकिन पानीपत की लड़ाई के इमीडिएटली बाद एक नए पेशवा आते हैं माधव राव, साथ ही साथ उनके मिनिस्टर नाना फडणवीस और उनके एक एमिनेंट कमांडर जिनका नाम महादजी सिंधिया था, और साथ ही साथ इंदौर की अहिल्याबाई होलकर। ये तीन चार लोग मिलकर मराठों की टूटी हुई शक्ति को दोबारा जोड़ते हैं।
और बिटवीन 1761 टू 1771 the Maratha empire in northern India was resurrected. ये वापस से उत्तर भारत में चौथ वसूल करने लग जाते हैं और इनकी इनकी पॉलिटिकल और मिलिट्री पोजीशंस बेहतर होने लग जाती। लेकिन अनफॉर्चुनेटली फॉर द मराठास माधव राव पेशवा की डेथ होती है, जिसके बाद उसी के एक भाई नारायण राव जो कि बहुत छोटा था उम्र में, उसे पेशवा बनाया जाता है। लेकिन नारायण राव की हत्या करवा देता है रघुनाथ राव, जो उसी का अंकल था, और रघुनाथ राव का एम्बिशन खुद पेशवा बनने का था। लेकिन रघुनाथ राव जिस तरह से नारायण राव की हत्या करवाता है पेशवा बनने के लिए, तो it was not taken well by the Maratha commanders and ministers, और इसीलिए यहाँ पे यही कॉज ऑफ वॉर बन जाता है कि वो रघुनाथ राव के पेशवा के क्लेम को एक्सेप्ट नहीं करते और माधव राव के एक छोटे बेटे जिसका नाम सवाई माधव राव था उसे पेशवा बना देते। तो रघुनाथ राव को बड़ा गुस्सा आता है कि अगर मैं पेशवा बन सकता था तो दूसरों को क्या प्रॉब्लम थी। और जब वो ये देखता है कि सारे मराठे एक हो गए मुझे पेशवा नहीं बनाने के लिए, तो ये रघुनाथ राव अंग्रेज़ों से मदद लेने के लिए जाता है कि अंग्रेज़ों की मदद से वो हराएगा बाकी मराठा सरदारों को और पेशवा बन जाएगा। तो अपने पर्सनल एम्बिशन को पूरा करने के लिए वो ब्रिटिशर्स की मदद लेता है और ब्रिटिशर्स की मदद लेके लड़ाई शुरू होती है जिसको कहा जाता है फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर, जो 1775 से शुरू होती है। यहाँ पे लिखा हुआ होगा, यहाँ नहीं लिखा है लेकिन यहाँ लिखा है, पर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर का टाइमलाइन 1775 से लेके 1782 के बीच में, यानी कि सात साल तक ये लड़ाई चलती है। लड़ाई के शुरुआती फेज में महादजी सिंधिया और नाना फडणवीस मिलकर रघुनाथ राव को डिफीट कर देते हैं और सूरत से आए हुए ब्रिटिशर्स के ट्रूप्स को भी डिफीट कर देते हैं। Raghunath Rao was taken as prisoner of war और बाद में महादजी सिंधिया इनको ग्वालियर में एक छोटी सी जागीर देकर वहीं पे रख देते हैं, दोबारा कभी पूना नहीं आने देते। लेकिन ये लड़ाई यहीं खत्म हो गई थी, बट इस लड़ाई को आगे बढ़ाया वॉरेन हेस्टिंग्स नाम के ब्रिटिश गवर्नर ने। वॉरेन हेस्टिंग्स का यह कहना था कि सूरत के अंग्रेजों की एक टुकड़ी के हार जाने से अंग्रेजों की हार नहीं हो गई और अंग्रेज अब अपनी पूरी ताकत लगाएंगे। और इसी के साथ इन्होंने बंगाल से, वॉरेन हेस्टिंग्स ने बंगाल से बहुत बड़े नंबर्स में ब्रिटिश ट्रूप्स भेजे मराठों से मुकाबला करने के लिए, और तब सही मायनों में फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर की शुरुआत होती है। The war went long, mostly lost by Britishers due to excellent leadership of Mahadji Scindia. इस लड़ाई में, इस युद्ध में कई, इस वॉर में कई युद्ध होते हैं, उनमें कुछ युद्ध मराठे हारते भी हैं, लेकिन ज्यादातर युद्धों में मराठों का डोमिनेंस होता है। महादजी सिंधिया एक बहुत एक्सपर्ट और एक्सपीरियंस्ड कमांडर थे तो वो अंग्रेज़ों को कई मोर्चों पर हराते हैं और इसीलिए अंग्रेज़ों को, वॉरेन हेस्टिंग्स को सबक मिलता है कि मराठों से जीतना इतना आसान नहीं है। और इसीलिए ट्रीटी ऑफ सालबाई 1782 में सालबाई नाम की जगह पर प्रेजेंट डे मध्य प्रदेश में एक ट्रीटी होती है। इसी के साथ में इस लड़ाई का एंड भी हो जाता है और ये लड़ाई पूरी तरह से मराठों के फेवर में चली जाती है। और अगले 20 सालों तक फिर मराठों और अंग्रेज़ों के बीच में कोई लड़ाई नहीं होती, लेकिन फिर एक लड़ाई और होती है, second Anglo Maratha war. What was the reason of second Anglo Maratha war? देखिए, सेकेंड एंग्लो मराठा वॉर का रीजन था, let me see it, one give me a moment. Second Anglo Maratha war, the successor of Raghunath Rao named Bajirao became the Peshwa. However, his supremacy was not accepted by Yashwant Rao Holkar of Indore. अब रघुनाथ राव तो कभी पेशवा नहीं बन पाते, लेकिन रघुनाथ राव की डेथ के बाद में पेशवा, नया पेशवा बनता है रघुनाथ राव का बेटा, जिसका नाम था बाजीराव सेकंड। एक बाजीराव फर्स्ट थे जिन्होंने मराठा एम्पायर बनाया था, लेकिन ये बाजीराव सेकंड थे जो रघुनाथ राव के बेटे थे। अब रघुनाथ राव के बेटे पेशवा तो बन जाते, लेकिन बाय दिस टाइम इंदौर के मराठा सरदार, ग्वालियर के मराठा सरदार, गुजरात के वडोदरा के मराठा सरदार या नागपुर के मराठा सरदार पेशवा को अब इतना इंपॉर्टेंट नहीं मानते थे। ये सब लोग अपनी अपनी जगह इंडिपेंडेंट हो चुके थे और किसी पेशवा के अंडर में काम नहीं करना चाहते थे। लेकिन बाजीराव सेकंड चाहता था कि पेशवा की पुरानी ग्लोरी लौट के आए और सारे मराठा सरदार पेशवा को ट्रिब्यूट पे करें, उसको सपोर्ट करें। ग्वालियर के सिंधियाओं ने तो उनको सपोर्ट किया, लेकिन इंदौर के होलकर यशवंत राव ने मना कर दिया कि अब हम इंडिपेंडेंट ही रहेंगे। और इसीलिए इन दोनों के बीच में पहले लड़ाई होती जिसमें इंदौर के यशवंतराव होलकर बाजीराव सेकंड को बुरी तरह डिफीट कर देते हैं और महादजी सिंधिया को भी सॉरी सिंधियाओं को भी अपनी तरफ ले लेते हैं। अब ये बाजीराव सेकंड बिल्कुल अपने फादर के फुटस्टेप्स पे चल के वापस अंग्रेज़ों के पास जाता है मदद के लिए, और एक बार फिर अंग्रेज़ इनकी मदद करने के लिए तैयार होते हैं। और इसी के साथ में सेकंड एंग्लो मराठा वॉर की शुरुआत होती है, क्योंकि बाजीराव यशवंतराव होलकर से हार गए तो अब मदद के लिए अंग्रेज़ों के पास गए और फिर सेकंड एंग्लो मराठा वॉर की शुरुआत होती। सेकंड एंग्लो मराठा वॉर में अंग्रेज़ ज़्यादा अच्छे से प्रिपेयर्ड थे, मराठों से एक बार पहले लड़ चुके थे, उनके लड़ने के तौर तरीके, स्ट्रेंथ, वीकनेसेस को सेंस कर चुके थे। इसीलिए इस लड़ाई में मराठों ने नागपुर के भोसले को भी डिफीट किया, ग्वालियर के सिंधियाओं को भी डिफीट किया। सिर्फ इंदौर के यशवंतराव होलकर ही किला लड़ा पाए अंग्रेज़ों से, लेकिन वो अकेले पड़ गए। इसीलिए लड़ाई पूरी तरह ब्रिटिशर्स के फेवर में एंड होती है कि रघुनाथ की यहाँ पे the Peshwa went for went for went to British for seeking help. The British agreed in return of granting them soldiery and Basai. Second Anglo Maratha war began. और इस एंग्लो मराठा वॉर में होता क्या है, Daulat Rao Scindia was defeated and signed the treaty of Surji Anjangaon.
ये ट्रीटीज़ बहुत अच्छे से याद रख लेना, एग्जाम में एज इट इज़ पूछ ली जाती है। और इस ट्रीटी के साथ में चंबल नदी के उत्तर की जितनी भी टेरिटरीज सिंधियाओं के कंट्रोल में थी, जहां से वो चौथ कलेक्ट करते थे, वो सब अंग्रेज़ों को देनी पड़ी 1803 में। साथ ही साथ राघोजी भोंसले जो कि नागपुर के रूलर थे, जिन्होंने उड़ीसा तक के इलाके को डोमिनेट करके रखा हुआ था, इनकी भी हार हो जाती है। And he had to sign the treaty of Deogaon in 1803, resulting in the loss of Odisha by the Marathas. तो लड़ाई की शुरुआत में ही ये जो सेकेंड एंग्लो मराठा वॉर था, ये 1803 से लेके 1805 के बीच में लड़ा गया था। तो लड़ाई की शुरुआत में ही सिंधियाओं और भोसले की हार हो जाती है, जिसकी वजह से यशवंतराव होलकर को अकेले लड़ाई पूरी लड़नी पड़ती है, लेकिन वो काफ़ी ताकत और बहादुरी से लड़ाई करते हैं। Yashwantrao Holkar defeated Britishers at many fronts but ultimately had to come to terms with Britishers in 1805, signing the Treaty of Rajghat with the loss of Tonk, Rampura and Bundi, जो तीनों जगह राजस्थान और राजस्थान से लगते हुए मध्य प्रदेश के इलाके में। तो वैसे तो यशवंतराव होलकर बहुत सारे मोर्चों पर जीते अंग्रेज़ों से, लेकिन क्योंकि अकेले पड़ गए थे तो कई मोर्चों पर हार भी हुई और इसीलिए ट्रीटी साइन करनी पड़ी, जिसमें कि यशवंतराव होलकर को अपने उत्तर के कुछ इलाके, उनकी टेरिटरी के नॉर्थ के कुछ इलाके ब्रिटिशर्स को सौंपने पड़े। इसी के साथ ब्रिटिशर्स ने सेंट्रल इंडिया और वेस्टर्न इंडिया में अपना डोमिनेंस सेटअप कर लिया। मराठास अब कोई बड़ी पावर नहीं रह गए। ज़्यादातर मराठा मराठा पावर्स ने ब्रिटिशर्स के साथ में अलायंसेस कर लिए और उनके सबॉर्डिनेट्स बन गए। यहीं पे होता है 1818 में थर्ड एंग्लो मराठा वॉर। 1818 में होता है थर्ड एंग्लो मराठा वॉर, जिसको पिंडारी वॉर के नाम से भी जाना जाता है। क्यों होती है लड़ाई? वैसे तो मराठा पावर को ब्रिटिशर्स पूरी तरह अपने कंट्रोल में ले चुके थे, लेकिन पिंडारी जो कि मराठों के मिलिट्री मर्सनरीज हुआ करते थे, ये ऐसे लोग हुआ करते थे जो लूटपाट करते थे। ये मराठों की सेना में काम तो करते थे या मराठों के लिए लड़ाई तो करते थे, लेकिन मराठे इनको सैलरी नहीं देते थे, सिर्फ लड़ने के लिए बुलाते थे, जिसके बदले में मराठों ने इनको लूट की छूट दे के रखी हुई थी कि वो गांवों को लूटपाट करके अपनी ज़रूरत की चीज़ें पूरी कर सकते हैं। लेकिन इन पिंडारियों ने जब अंग्रेज़ों के काफिलों को भी लूटना शुरू कर दिया तो अंग्रेज़ों ने पिंडारियों के खिलाफ एक लड़ाई छेड़ दी।
और अपने पिंडारी सोल्जर्स को बचाने के लिए मराठे भी इस लड़ाई में आ जाते हैं और इसी के साथ ये Pindari war third Anglo Maratha war बन जाता है। लेकिन अंग्रेज़ों की तैयारी बहुत अच्छी थी। बाय दिस टाइम उनकी मिलिट्री स्ट्रेंथ भी बहुत अच्छी हो गई थी भारत में। तो उन्होंने सेंट्रल इंडिया के अंदर पिंडारियों को हर डायरेक्शन से घेर लिया और पिंडारियों को ब्रूटली क्रश कर दिया। बहुत सारे पिंडारियों को पकड़ के जेल में डाल दिया। कुछ पिंडारी जो बहुत पावरफुल थे उनको बड़ी बड़ी जागीरें दे के चुपचाप बैठा दिया और कुछ पिंडारी एब्सकॉन्डिंग यानी कि भाग गए। और इस तरह से पिंडारी जो मराठों के मिलिट्री के इंपॉर्टेंट पिलर्स हुआ करते थे उसको भी अंग्रेज़ों ने तोड़ दिया 1818 में। और इसी के साथ मराठों की कंप्लीट डिफीट होती है और इसी कंप्लीट डिफीट के साथ Maratha chieftain signed subsidiary alliance. Subsidiary alliance का मतलब होता है सहायक संधि। अंग्रेज जब भी किसी भारतीय शक्ति को डिफीट करते थे तो उस भारतीय शक्ति के साथ सब्सिडियरी अलायंस कर लेते थे। सब्सिडियरी अलायंस का मतलब ये होता था कि वो इंडियन पावर अब ब्रिटिशर्स के सबॉर्डिनेट बनकर रूल करेगी अपने इलाके में, ब्रिटिशर्स को लगान देगी, ब्रिटिशर्स को मिलिट्री असिस्टेंस देगी जब भी ब्रिटिशर्स को ज़रूरत पड़ेगी, और उसके बदले में ब्रिटिशर्स वहाँ के राजा को उस इलाके में रूल करने देंगे। तो ये सब्सिडियरी अलायंस या सहायक संधि सारे ही मराठों को साइन करनी पड़ी। इसी के साथ में सेंट्रल इंडिया और वेस्टर्न इंडिया के इलाके भी ब्रिटिशर्स के डोमिनेंस में कंप्लीटली आ गए। जहाँ तक राजपूताना का सवाल है या राजस्थान का सवाल है तो वहाँ के रूलर्स ने भी मराठों की हार के बाद में ब्रिटिशर्स के साथ में सब्सिडियरी अलायंसेस साइन करना शुरू कर दिए थे। तो उत्तर भारत में भी ब्रिटिशर्स का या उत्तर पश्चिम भारत में भी ब्रिटिशर्स का दबदबा बहुत बढ़ गया था। अब सिर्फ एक ही जगह बची थी पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में जो ब्रिटिशर्स के कंट्रोल में नहीं थी, और वो थी पंजाब के अंदर, जहां पे महाराजा रणजीत सिंह की लीडरशिप में एक बहुत मजबूत सिख एम्पायर बना था। महाराजा रणजीत सिंह और ब्रिटिशर्स के बीच में 1809 में अमृतसर की एक ट्रीटी होती है जिसमें दोनों ही पावर्स एक दूसरे को रिस्पेक्ट करती है और प्रॉमिस करती है कि दोनों ही पावर्स एक दूसरे की सोवरेंटी को चैलेंज नहीं करेगी। लेकिन जब महाराजा रणजीत सिंह की डेथ होती है तो महाराजा रणजीत सिंह की डेथ के, अच्छा ये महाराजा रणजीत सिंह की डेथ के बारे में पहले मैं बता देता हूँ। जब महाराजा रणजीत सिंह की डेथ होती है तो उसके बाद उनके सक्सेसर्स के बीच में वॉर ऑफ सक्सेशन शुरू हो जाता है, इन फाइटिंग शुरू हो जाती है। अंग्रेज इस इन फाइटिंग का फायदा उठा के पंजाब के अंदर अपने डोमिनेंस को, अपनी मिलिट्री पोस्ट्स को बढ़ाना शुरू कर देते हैं। जब सिख इसके खिलाफ ऑब्जेक्शन लेते हैं तो इनके बीच में एक लड़ाई हो जाती है जो कि फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर के नाम से जानी जाती है, जो 1845 से लेके 1846 के बीच में होती है, जिसमें सिखों की हार होती है। लाहौर की ट्रीटी साइन की जाती है जिसके तहत ये तय किया जाता है कि अब अंग्रेज अपने किलेबंदी, अपनी मिलिट्री पोस्ट पंजाब के अंदर बनाएंगे, क्योंकि वो ये कहते हैं कि हमें अफगानिस्तान जाना है।
और रशियन एम्पायर जो अफगानिस्तान की तरफ आगे बढ़ रहा है उसको अफगानिस्तान में रोकना है, तो उसके रास्ते हमको पंजाब से चाहिए, इसलिए हमको पंजाब में मिलिट्री पोस्ट्स बनानी होगी। तो क्योंकि सिखों की हार भी हो जाती थी यहाँ पे, तो उनको अंग्रेज़ों की बात माननी पड़ती। लेकिन अगले एक दो साल में अंग्रेज़ अपनी पोजीशन और अपने डोमिनेंस को पंजाब में बहुत ज़्यादा बढ़ाने लग जाते हैं। इसके लिए सिख एक बार फिर रेजिस्ट करते हैं और फिर सेकेंड एंग्लो सिख वॉर होता है और इस सेकेंड एंग्लो सिख वॉर में सिखों की पूरी हार हो जाती है और पंजाब में उनकी पॉलिटिकल और मिलिट्री पावर का एंड हो जाता है। इस पूरे इलाके के अंदर सब्सिडरी अलायंस साइन नहीं करते ब्रिटिशर्स, बल्कि इस इलाके को जीत कर एनेक्स कर लेते हैं, अपने एम्पायर का हिस्सा बना लेते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी का पूरा कंट्रोल इस्टेब्लिश हो जाता है। वहाँ के रूलर दिलीप सिंह, जो कि एक बहुत छोटे बच्चे थे, उनको लंदन डिपोर्ट कर दिया जाता है और पूरे पंजाब के इलाके में सिख अपने आप को मजबूती से स्टैब्लिश कर लेते हैं। अच्छा, इस बीच एक स्लाइड जो रह गई थी, मैं उस स्लाइड को अभी आपको बता देता हूँ, और ये स्लाइड है एबॉलिशन ऑफ ठगी। एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ हुई थी 1830 से लेकर 1840 के बीच में, ठगों का उन्मूलन, या जिसको कहते हैं एबॉलिशन ऑफ द ठग्स। तो ये एबॉलिशन ऑफ ठग्स क्या था? तो पहले ठग्स क्या थे? सेंट्रल इंडिया के अंदर कुछ ऐसे बैंडिट ग्रुप्स रहा करते थे जो बैंडिट ग्रुप्स लोगों को, यानी कि रास्ते में आने जाने वाले व्यापारियों को ठग लिया करते थे। ठग लिया करते थे मतलब कि उनको पकड़ लेते थे और उनको पकड़ के उनको स्ट्रैंगुलेट करके उनको मार डालते थे और उनका सामान लूट लिया करते थे। इस तरह के ग्रुप्स को ठग कहा जाता था भारत के अंदर। पहले किसी ज़माने में ठग पूरे भारत के अंदर फैले हुए थे, खासतौर पे नॉर्दर्न इंडिया में। लेकिन दिल्ली सल्तनत के दौर में फिरोज शाह तुगलक के फेज़ में ऐसे बहुत सारे ठगों को पकड़ के दक्षिण भारत या मध्य भारत में डिपोर्ट कर दिया गया था। तब से इस तरह के ठगों के बहुत सारे ग्रुप सेंट्रल इंडिया के अंदर फंक्शनल थे और ये ग्रुप अपने आप को देवी का भक्त मानते थे और ठगी को ही अपना प्रोफेशन मानते थे। मुसाफिर या व्यापारी जो एक जगह से दूसरी जगह यात्रा करने के लिए जा रहे होते थे, इन मुसाफिरों को पहले भोले भाले बन के उनके दलों में शामिल हो जाते थे और फिर जब मौका पड़ता था कि कोई मुसाफिर या कोई काफिला इन ठगों को जो उनके दल में शामिल हो जाते थे, उनसे कंफर्टेबल हो जाता था, उन पे विश्वास करने लगता था, तब सही मौका पाकर ये ठग अटैक कर देते थे और अटैक करके ये अपने विक्टिम को मार देते थे। क्योंकि ये देवी माँ के भक्त थे तो ये कहते थे कि जैसे रक्त बीज राक्षस के रक्त की बूंदों को ज़मीन पे नहीं पड़ने दिया जा सकता था, वैसे ही ये अपने विक्टिम्स को ब्लड शेड नहीं करते थे। यानी इनका एक तरीका था कि इनको अपने विक्टिम्स को मारना तो है लेकिन खून नहीं बहाना है। इसीलिए ये लोग क्या करते थे, अपने पास में रुमाल रखते थे और उस रुमाल से गला घोंट के अपने विक्टिम को मारते थे। जैसे कि इस फोटोग्राफ में आप देख रहे हो, तीन चार ठगों ने किसी एक सेठ को पकड़ लिया और उस सेठ को पकड़ के उसके हाथ और पाँव को कंट्रोल करके उसके गले को स्ट्रैंगुलेट कर दिया रुमाल से, तो खून भी नहीं निकला, विक्टिम भी मर गया और उसका सारा सामान लूट के चले जाते थे। तो इन ठगों का बहुत ज़्यादा प्रकोप था सेंट्रल इंडिया के अंदर और कई लोग परेशान थे। जब ब्रिटिशर्स इस इलाके में मराठों को डिफीट करके रूल करना शुरू करते हैं तो वो इन ठगों को वाइप आउट करने की एक मुहिम, एक मिशन छेड़ते हैं और इसी के साथ में कैप्टन विलियम हेनरी स्लीमन 1830 से लेके 1840 के बीच में इस तरह के कई ठगों के ग्रुप्स को पकड़ के या तो जेल में डाल देते हैं या फिर उनको मार डालते हैं या फिर इस तरह के ठग, इस तरह की ठगी करने को कम्प्लीटली छोड़ देते हैं। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ थी जो ब्रिटिशर्स ने करी थी जब वो भारत में कॉन्क्वेस्ट कर रहे थे, एबॉलिशमेंट ऑफ द ठगी बिटवीन 1830 टू 1840। तो ये ठगों का पूरा उन्मूलन अंग्रेजों ने कर दिया और इसका क्रेडिट जाता है कैप्टन विलियम हेनरी स्लीमन को। ज़्यादातर इस तरह के ठग प्रेजेंट डे मध्य प्रदेश के ईस्टर्न इलाके के जंगलों में ऑपरेट करते थे, जहां से उनको छुपना आसान होता था, जहां बहुत घने जंगली रास्ते होते थे, जहां पे ट्रेडर्स के कॉन्वॉयज जाते थे, उन कॉन्वॉयज के बीच में एक एक करके ये धीरे धीरे जुड़ते जाते थे और जुड़ते जुड़ते अपनी एक स्ट्रेंथ बना लेते थे उस कॉन्वॉय के अंदर, क्योंकि अपने साथ हथियार कैरी नहीं करते थे। कई ठग फेथ को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए अपने साथ में छोटे छोटे बच्चों को भी रखते थे, जिससे कि कोई भी इनको भोला भाला मासूम समझ के अपने ग्रुप में शामिल कर लेता था। और फिर जैसे कोई काफिला आगे बढ़ा तो पॉइंट ए से एक आदमी एक बच्चे के साथ इनके ग्रुप में शामिल हो गया जो ठग था। फिर चार किलोमीटर चलने के बाद कोई एक और यंग लड़का उनके अंदर शामिल हो गया। पाँच किलोमीटर चलने के बाद फिर एक यंग लड़का शामिल हो गया। ऐसे करके पचास किलोमीटर तक चलते चलते सात आठ ठग या आठ दस ठग इनके ग्रुप का हिस्सा बन जाते थे, जिनके ऊपर शक नहीं होता था। और फिर किसी पॉइंट पे जब ये व्यापारी कहीं रुकते थे, सो रहे होते थे, उस समय ये सारे एक्टिव होते थे और अपने सारे मेजर टारगेट्स को किल करके कंट्रोल कर लेते थे उस पूरे काफिले को और उसका सामान लूट के भाग जाते थे। दशहरे के बाद से ही अपनी एक्टिविटीज़ शुरू करते थे और बारिश के पहले तक इनकी एक्टिविटीज़ चालू रहती थी। बारिश के मौसम में कम्प्लीटली इनएक्टिव हो जाते थे क्योंकि व्यापार व्यवसाय भी बारिश के मौसम में काफ़ी रुक जाता था।
तो अंग्रेज़ों ने इस सिस्टम को ही ख़त्म कर दिया और ठगों को कंप्लीटली वाइप आउट कर दिया। इसी के साथ पंजाब में भी उन्होंने जीत हासिल कर ली। और अब अंग्रेज़ों ने जो इतनी सारी जीतें हासिल कर ली थी, पूरे भारत को जीत लिया था, तो अब उन्होंने भारत से इफेक्टिवली टैक्स कलेक्शन करने की प्रोसेस शुरू करी, क्योंकि अंग्रेज़ भारत को रूल करने के लिए नहीं जीत रहे थे, अंग्रेज़ भारत से मॉनिटरी बेनिफिट अर्न करने के लिए उसको जीत रहे थे। और इसीलिए उन्होंने इस तरह के टैक्सेशन सिस्टम्स इंपोज करने शुरू किए जिससे मैक्सिमम प्रॉफिट वो अर्न कर सकें मिनिमम रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में। और इसी प्रोसेस में सबसे पहले 1793 में पहला Land Revenue System वो लेके आते हैं, जिसको कहा जाता है परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल, जिसका मतलब होता है, जिसको हिंदी में कहते हैं स्थायी बंदोबस्त। 1764 के बाद 1765 से लेके 1772 के बीच में अंग्रेज़ों ने बंगाल में ड्यूअल गवर्नमेंट सेटअप करी थी। ड्यूअल गवर्नमेंट यानी द्वैत शासन, जहां पे निजामत राइट्स यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन के राइट्स तो बंगाल के नवाब, नवाबों के पास थे जो पपेट नवाब थे, लेकिन जो दीवानी राइट्स यानी कि टैक्स कलेक्शन के राइट्स थे वो ब्रिटिशर्स ने हासिल कर लिए थे। लेकिन अब क्या होता है कि ब्रिटिशर्स 1772 के बाद में एडमिनिस्ट्रेटिव राइट्स भी अपने पास रख लेते हैं और सारे के सारे टैक्स कलेक्शन राइट्स भी अपने पास रख लेते हैं। बट अंग्रेज़ क्या किया करते थे? अंग्रेज़ किया करते थे ज़मीनों के ऑक्शन। उन्होंने ये तय किया कि बंगाल का कोई भी ज़मींदार अब अपनी लैंड का परमानेंट ओनर नहीं है और हर ज़मींदार को किसी ज़मीन के ऊपर अगर अपना कब्जा चाहिए तो वो लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम के लिए उसको मिलेगा, और वो तब मिलेगा जब वो उस ज़मीन की कीमत चुकाएगा अंग्रेज़ों को। और इसी के साथ में बंगाल में ज़मीनों के ऑक्शन शुरू हो गए जो लगभग 20 साल तक चले। लेकिन 20 साल के बाद 1793 में अंग्रेज़ों को इस बात का रियलाइजेशन हुआ कि इस प्रोसेस में हमने बंगाल के ज़मींदारों को बहुत नाराज़ कर दिया है, जो कि एक बहुत डोमिनेंट कम्युनिटी है, और अगर ये कम्युनिटी हमसे इसी तरह नाराज़ रही, जिनको हर बार अपनी ज़मींदारी के लिए पैसा चुकाना पड़ेगा, तो ये हमारे अगेंस्ट रेबेलियन कर सकते हैं, लोगों को इकट्ठा कर सकते हैं। इसीलिए अंग्रेज़ों ने तय किया कि बंगाल के ज़मींदारों को उनकी ज़मीन का परमानेंट ओनर बना दिया जाए, और क्योंकि उनको परमानेंट ओनर बना दिया गया था, इसीलिए इस सिस्टम को परमानेंट कमीशन, परमानेंट सेटलमेंट कहा जाता है, स्थायी बंदोबस्त कहा जाता है। तो बंगाल के ज़मींदारों को अपनी अपनी ज़मीनों का परमानेंट ओनर तो बना दिया गया, लेकिन अब परमानेंट ओनर बनाने के बाद उसमें क्लॉज ये रखा गया, the zamindar's ownership would stay as long as he paid the fixed revenue at the set date to the government. जब तक ये ज़मींदार रेवेन्यू देते रहेंगे अंग्रेज़ों को, तब तक ये ज़मीन के मालिक माने जाएंगे। If they failed to pay, their rights would cease to exist and land would be auctioned off. अगर वो फेल हो जाते हैं रेवेन्यू पे करने में, तो फिर उसके बाद वो ज़मीन उनसे छीन ली जाएगी और किसी और को ऑक्शन कर दी जाएगी। लेकिन इसमें कैच क्या था? कैच उसमें ये था कि 10 by 11th portion of the revenue for the government and 1 by 10th was for the zamindar। यानी कि इस सिस्टम में ज़मींदारों को टैक्स कलेक्ट करने की पूरी आज़ादी दी गई थी। जितना टैक्स आप कलेक्ट करना चाहते हो उतना टैक्स कलेक्ट करो, लेकिन उस टैक्स का 90% हिस्सा अंग्रेज़ों को दिया जाएगा एज टैक्स और उसका 10% हिस्सा ज़मींदार अपने पास रखेंगे। तो ये सबसे बड़ा कैच था इस ज़मींदारी सिस्टम में या परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल के अंदर कि ज़मींदारों को अपनी ज़मीनों का परमानेंट ओनर तो बना दिया, लेकिन उनके सामने ये मजबूरी रख दी कि 90% of the collected tax would be given to the East India Company, only 10% would remain with the zamindars. लेकिन फिर भी ज़मींदारों को परमानेंट ओनरशिप मिल रही थी तो उन्होंने इसको एक्सेप्ट किया। आज के बंगाल, आज के वेस्ट बंगाल, आज के बांग्लादेश, आज के बिहार, झारखंड और उड़ीसा के कुछ इलाकों में इस सिस्टम को लागू किया गया था, जिसे परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम कहा जाता था। 90% टैक्स बंगाल का अब अंग्रेज़ों की जेब में आ रहा था और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उनकी कुछ नहीं थी, सारा मैनेजमेंट का काम ज़मींदार का हो गया था। तो ये एक सिस्टम था, maximum profit with minimum responsibility. दूसरा सिस्टम जो रैयतवाड़ी सिस्टम के नाम से जाना जाता है। The system of land revenue was instituted in late 18th century by Thomas Munro, governor of Madras in 1820. This practice This was practiced in Madras and Bombay areas as well as Assam and Coorg provinces. देखिए ये सिस्टम कितने इलाकों में प्रैक्टिस किया गया? आज के तमिलनाडु, आज के आंध्र प्रदेश, आज के कर्नाटक के कुछ हिस्से, आज के महाराष्ट्र के बहुत बड़े हिस्से, आज के गुजरात के कुछ हिस्से और आज के पाकिस्तान के सिंध के कुछ हिस्से, मतलब बहुत बड़े पार्ट ऑफ इंडिया में ये रैयतवाड़ी सिस्टम प्रैक्टिस किया जाता था, क्योंकि इसमें बॉम्बे प्रोविंस भी शामिल थी जिसमें महाराष्ट्र, गुजरात और सिंध का इलाका आता था, और मद्रास प्रोविंस भी शामिल थी जिसमें कि तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश के इलाके आते थे। तो इसलिए भारत के एक बहुत बड़े हिस्से में ये सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया था। इसे रैयतवाड़ी सिस्टम कहा जाता था क्योंकि इसमें ज़मींदारों से टैक्स कलेक्ट नहीं किया जाता था, सीधे आम किसान से अंग्रेज टैक्स लेते थे। लेकिन इसमें टैक्स के इसके अंदर दो तीन कैच थे। सबसे पहली चीज़, in this system the peasant और cultivator were regarded as the owner of the land. इसमें एक आम किसान को अपनी ज़मीन का मालिक मान लिया गया था। They had ownership rights, could sell, mortgage और गिफ्ट देयर लैंड। वो किसी को ज़मीन बेच सकते थे, खरीद सकते थे, उनको कंप्लीट ओनरशिप राइट्स थे।
लेकिन इसमें कैच ये था कि rate of taxes was 50% in dry land and 60% in wetland. मतलब कि ऐसी ज़मीनें जहाँ पे वाटर की अवेलेबिलिटी ज़्यादा है वहाँ पे प्रोड्यूस का 60% टैक्स ले लिया जाता था, और जहाँ पे ऐसा नहीं है वहाँ पे भी 50% टैक्स लिया जाता था, और वो भी कैसा, वो भी फॉर 30 इयर्स। यानी कि 30 अंग्रेजों ने क्या किया था, यहाँ पे टैक्स की रेट को फिक्स कर दिया था और ये कहा था कि किसान को अब अगले 30 साल तक उसी रेट से टैक्स पे करना है, जिसके हिसाब से ज़मीन का, ज़मीन के ऊपर उगने वाली फसल का एक एस्टिमेट लगाया था कि भाई कौन सी फसल उग रही है, उसकी मार्केट में क्या कीमत है, ज़मीन अच्छी है या बुरी है, इरिगेशन अवेलेबल है या नहीं है, उसके हिसाब से वो एक रेट फिक्स कर देते थे 40% से लेके 60% के बीच में। और 30 साल तक किसान को उसी रेट से टैक्स पे करना पड़ता था। अगर किसान इन 30 सालों में कभी भी टैक्स पे नहीं कर पाया तो वो किसान की ज़मीन जब्त कर ली जाती थी। तो ये भी सिस्टम एक ऐसा सिस्टम था जिसमें अंग्रेज़ों ने मिनिमम रिस्पॉन्सिबिलिटी रखी, मैक्सिमम बेनिफिट अर्न किया कि ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स हम कलेक्ट करेंगे किसानों से। अगर किसान टैक्स पे नहीं कर पाता था तो उसकी ज़मीन जब्त कर ली जाती थी। तो ये भी एक अथॉरिटेटिव और एक एट्रोसिटी वाला ही एक्ट था जो ब्रिटिशर्स ने किसानों के ऊपर इम्पोज किया था। पहले एक्ट में भी किसानों के पास कोई स्कोप नहीं था, they were at the mercy of zamindars. और इस सिस्टम के अंदर भी, रैयतवाड़ी सिस्टम के अंदर भी किसानों के पास कोई स्कोप नहीं था, they were at the mercy of East India Company completely. और फिर आता है तीसरा सिस्टम जिसको महलवाड़ी सिस्टम कहा जाता है। The Mahalwari system was introduced by Holt Mackenzie in 1822 and it was revived under Lord William Bentinck in 1833. This system was introduced in Northwest Frontier, Agra, Central Province, Gangetic Valley, Punjab. यानी कि उत्तर भारत और उत्तर मध्य भारत, नॉर्थ सेंट्रल इंडिया और नॉर्दर्न इंडिया के इलाकों में एक अलग सिस्टम प्रिवेल करता जिसका नाम था महलवाड़ी सिस्टम। ये सिस्टम ऐसा था जहां पर इंडिविजुअल किसान से टैक्स नहीं लिया जाता था, बल्कि पूरे गांव के ऊपर टैक्स इंपोज किया जाता था। और पूरे गांव के ऊपर सपोज एक लाख एक लाख रुपए टैक्स इंपोज किया, अब पूरे गांव को मिलकर कलेक्ट करके एक लाख रुपए देना होता था। जो टैक्स कलेक्ट किया जाता था जमींदार के महल से या जमींदार की हवेली से, इसीलिए इसको महलवाड़ी सिस्टम कहा जाता था, क्योंकि इसमें कलेक्शन महल बाय महल होता था, किसान बाय किसान नहीं होता था। तो क्योंकि एक नंबर, एक उसको लंबरदार भी बोलते थे जो टैक्स कलेक्ट करता था, वो किसी ज़मींदार के पास जाता था और ज़मींदार के पास पहले ही किसान आके अपना अपना हिस्सा दे चुके होते थे।
तो इस तरह किसानों के ऊपर भी लोड नहीं पड़ता था, क्योंकि कभी किसी किसान की खेती खराब हुई तो दूसरा किसान जिसकी किसी की खेती अच्छी हुई वो ज़्यादा टैक्स पे कर सकता था, और जिसकी खेती खराब हुई वो इस बार कम टैक्स पे करेगा, अगली बार जब उसकी खेती अच्छी होगी तो वो ज़्यादा टैक्स पे कर देगा। तो इस तरह किसान आपस में कोऑर्डिनेशन करके जितनी रकम उनके गाँवों के ऊपर रखी जाती थी उतना टैक्स पे कर देते थे जाके ज़मींदार को, और उसके महल से अंग्रेज़ के ऑफिसर्स जाके कलेक्शन कर लेते थे। इसीलिए इसको महल बाय महल कलेक्शन की वजह से महलवाड़ी सिस्टम नाम दिया गया था, जिसको हॉल्ट मैकेंजी ने इम्पोज किया था या इसको हॉल्ट मैकेंजी ने प्रोपोगेट किया था। यहाँ पे भी ओनरशिप राइट अपनी ज़मीन की ज़मींदारों के पास ना होके आम किसानों के पास ही हुआ करती थी। तो ये बाकी दो सिस्टम्स के मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा रैशनल और थोड़ा सा ज़्यादा लीनियंट सिस्टम था। लेकिन इन तीन सिस्टम्स के अलावा अंग्रेज़ों ने कई तरह के लेजिस्लेशंस भी लेके आए थे, जिन लेजिस्लेशंस के थ्रू वो इंडिया को लॉस, इंडिया को लेकर नए नए लॉस बना रहे थे और कंट्रोल कर रहे थे, और ख़ास तौर पे अपने अंदर भी रेगुलेशन लेके आ रहे थे, क्योंकि ब्रिटिशर्स के खुद के सिस्टम में जो उन्होंने भारत में बनाया था कई फ्लॉज हो सकते थे और उन कई फ्लॉज की वजह से उन्हें भी लॉस होता था। तो अपने आप को भी रेगुलेट करने के लिए और अपने आप को और भारत के लोगों के लिए भी नए लॉ बना रहे थे, जिन्हें ब्रिटिश लेजिस्लेशंस कहा जाता था। क्या क्या वो लेजिस्लेशंस थे, और उसमें सबसे पहला और इम्पोर्टेंट लेजिस्लेशन होता है Regulating Act of 1773, which was passed by the British Parliament to control the territories of East India Company, majorly in Bengal. क्योंकि उस समय ब्रिटिशर्स का ऑक्यूपेशन सिर्फ बंगाल तक ही लिमिटेड था। मराठों को, मैसूर को, सिखों को जीतते जीतते तो ब्रिटिशर्स को 1848 आ गया था। तो जो एक्ट एटीन, जो एक्ट 1773 में आया था वो प्राइमरीली आया था बंगाल के लिए। इसको लेके आया था वॉरेन हेस्टिंग्स, जो कि बंगाल का नया नया गवर्नर बना था। This act was passed due to the misgovernment by British East India Company that introduced a situation of bankruptcy and the government, uh, interfered with the affairs of the company. <laughs> Government had to interfere in the affairs of the company. अंग्रेज बक्सर की लड़ाई जीतने के बाद बंगाल को पूरी तरह डोमिनेट कर लेते हैं 1765 में, और इसके बाद में बंगाल में ड्यूअल गवर्नमेंट शुरू होता है, जहां पे कि ब्रिटिशर्स के पास में टैक्स कलेक्शन के राइट्स थे, यानी कि दीवानी राइट्स, और बंगाल के पपेट नवाबों के पास में एडमिनिस्ट्रेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। लेकिन इस प्रोसेस में बहुत ज़्यादा करप्शन होता है ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर। ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिसर्स अपने तिजोरी, अपने पर्सनल जेब को भरने के लिए अपनी कंपनी को भी चूना लगाना शुरू कर देते हैं। यानी जो राइट्स कंपनी को ट्रेड के लिए मिले थे बंगाल के नवाबों से, उन राइट्स को अपने लिए इंडिविजुअली यूज करके वो पर्सनल बेनिफिट अर्न करने लगते हैं।
और इसीलिए कंपनी को बहुत नुकसान होता है, जबकि वो तो भारत में जीत गए थे, उनको तो फायदा होना चाहिए था, लेकिन खुद कंपनी के ऑफिशियल्स करप्ट थे और इसीलिए कंपनी को नुकसान होना शुरू हो गया। तो इसी नुकसान को रेगुलेट किया, कंपनी की एक्टिविटीज़ को रेगुलेट करने के लिए जो एक्ट लेके आया गया था उसको रेगुलेटिंग एक्ट कहा जाता था। अब ये रेगुलेटिंग एक्ट में जरा आप पढ़िए क्या काम। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे लिखा है, the act provided for the appointment of governor general along with the councillor in the presidency of Fort William, jointly called as governor general in council. जैसे कि अभी बात करी अपन ने कि ऑब्जेक्टिव था कंपनी की एक्टिविटीज को रेगुलेट करना, इसीलिए इन्होंने गवर्नर जनरल का अपॉइंटमेंट किया जिसके साथ चार काउंसिल, जिसका एक काउंसिल होगा और उसके साथ में चार काउंसिल मेंबर्स होंगे। जो भी फैसला लिया जाएगा ये सब मिल के लेंगे, अकेला गवर्नर कोई फैसला नहीं लेगा। इसको jointly governor general in council कहा जाता था। साथ ही साथ एक सुप्रीम कोर्ट का एस्टैब्लिशमेंट किया गया उस समय के कैलकाटा के अंदर, जिसका ऑब्जेक्टिव था कि अगर कोई भी मसला होगा, कोई भी विवाद होगा तो उस विवाद का एक हल किया जाएगा उस सुप्रीम कोर्ट के अंदर। उस समय वो सुप्रीम कोर्ट इंडियन सब्जेक्ट्स के लिए नहीं था, सिर्फ कंपनी के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी के जो ऑफिशियल्स थे उन्हीं के बीच के विवाद को सॉल्व करने के लिए इस तरह के सुप्रीम कोर्ट का एस्टैब्लिशमेंट किया गया था। तो इस तरह कोशिश की गई 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से कि ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिशियल्स की एक्टिविटीज़ को कंट्रोल किया जाए, लेकिन फिर भी करप्शन जारी रहा और इसीलिए पिट्स इंडिया एक्ट 1784 इंट्रोड्यूस किया जाता है, also called as East India Company Act 1784, passed by British Parliament to correct the defect of Regulating Act of 1773। जैसे कि मैंने आपको बोला कि 1773 के एक्ट के बाद भी करप्शन जारी रहता है क्योंकि उसमें कुछ फ्लॉज थे, तो उन्हीं फ्लॉज को करेक्ट करने के लिए या 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट को और बेहतर बनाने के लिए 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट लागू किया गया। इसको पिट्स इंडिया एक्ट इसलिए कहा गया क्योंकि विलियम पिट उस समय ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर थे जिनके दौर में ये एक्ट बना था, इसलिए इसको पिट्स इंडिया एक्ट भी कहा जाता है। This act resulted in dual control of British possession in India. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इस पूरे पिट्स इंडिया एक्ट का कोर है कि भारत में ब्रिटिश पोजीशन का ड्यूअल कंट्रोल होगा। अब तक जितना कुछ भी भारत के अंदर अंग्रेजों ने जीता था सब कुछ कंट्रोल ईस्ट इंडिया कंपनी का था, लेकिन अब इन्होंने क्या किया, अब इन्होंने कहा कि द्वैत शासन होगा, यानी अकेले ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल में इंडिया की प्रॉपर्टी को नहीं छोड़ेंगे, बल्कि ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ में ब्रिटिश सरकार की भी एक रिप्रेजेंटेटिव बॉडी होगी जो कि इंडिया के पोजीशंस के ऊपर रेगुलेशन और मॉनिटरिंग करेगी। और इसीलिए for political matters board of control was established.
कि भारत में जितने भी राजनीतिक मामले हैं, सैनिक मामले हैं, उसको कंट्रोल करेगा एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो अंग्रेज सरकार का प्रतिनिधित्व करेगा, अंग्रेज सरकार का रिप्रेजेंटेटिव होगा। और जो कमर्शियल अफेयर्स हैं उसको कंट्रोल करेगा द कोर्ट ऑफ डायरेक्टर। तो ये जो हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंग्लैंड का रिप्रेजेंटेटिव, और जितने कमर्शियल मामले हैं भारत के अंदर सिर्फ वही ईस्ट इंडिया कंपनी देखेगी, तो उसके रिप्रेजेंटेटिव होंगे कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स। तो ये होगा ईस्ट इंडिया कंपनी। तो East India Company court of directors और board of control government of England. इस तरह अब इंडियन पोजीशंस को ये दो बॉडीज मिलकर देखेगी, जिससे करप्शन होने की प्रोबेबिलिटी कमजोर पड़ जाएगी। The act mandated that all civil and military officers disclose their property in India and Britain within two months of their joining. क्योंकि बहुत सारे कंपनी ऑफिशियल्स करप्शन करते थे, इसलिए उस करप्शन को रोकने के लिए ये नियम लागू किया गया कि जो भी ब्रिटिश ऑफिसर भारत में पोस्ट किया जाएगा, भारत में पोस्टिंग के दो महीने के अंदर अंदर उसको बताना होगा अंग्रेज सरकार को कि उसकी कितनी प्रॉपर्टी कहाँ है, ताकि अगर उसने इंडिया में बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी बना ली कभी तो ये पता किया जा सके कि वो बनाई कैसे प्रॉपर्टी उसने। तो विद इन टू मंथ्स उसको अपनी प्रॉपर्टी डिस्क्लोज करनी होगी। The presidencies of Madras and Bombay became subordinate to the Bengal presidency. जो मद्रास प्रेसिडेंसी और बॉम्बे प्रेसिडेंसी ब्रिटिशर्स के दो इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर्स हुआ करते थे, उनको बंगाल का सबॉर्डिनेट बना दिया गया। पहले ये तीनों अलग अलग फंक्शन करते थे और इसीलिए करप्शन का स्कोप बहुत ज़्यादा था, लेकिन अब ये दोनों रिपोर्ट करेगी बंगाल प्रेसिडेंसी को। और इसी के साथ कलकत्ता भारत की अंग्रेज़ों की राजधानी बन जाती है। The act establish British Crown's authority in the civil and military administration of its Indian territories. Commercial activities were still with the monopoly of company. जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया कि अब अंग्रेज सरकार, ब्रिटिश क्राउन का पूरा कंट्रोल हो गया। भारत में किस प्रिंसली स्टेट के साथ में ट्रीटी होगी, किसके साथ में युद्ध होगा, ये सब तय करेगा अंग्रेज सरकार, और सिर्फ commercial activities East India Company के कंट्रोल में रहेगी। तो इस तरह से अब ईस्ट इंडिया कंपनी को काफ़ी कंट्रोल कर लिया गया, उसकी एक्टिविटी को काफ़ी कंट्रोल कर लिया गया, और धीरे धीरे चीज़ें अंग्रेज सरकार अपने कंट्रोल में पॉलिटिकली और मिलिटरीली भारत के अंदर लेने लग गई। फिर उसके बाद 1793 में चार्टर एक्ट आता है, जिसको चार्टर एक्ट ऑफ 1793 भी कहा जाता है। This act continued company's rule over British territories in India.
तो इस एक्ट के थ्रू जो कमर्शियल एक्टिविटीज़ कर रही थी ईस्ट इंडिया कंपनी और इंडिया का एडमिनिस्ट्रेशन कर रही थी, तो वो ईस्ट इंडिया कंपनी को अगले 20 साल के लिए एक्सटेंड किया जाता है। पॉलिसी तो अंग्रेज सरकार ही बना रही थी, लेकिन उस पॉलिसी का एग्जीक्यूशन ईस्ट इंडिया कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कमर्शियल एक्टिविटीज़ के साथ साथ, तो उसको 20 साल के लिए एक्सटेंड कर दिया जाता है। The governor general was given more power. He could override his council's decision under certain circumstances. Emergency की सिचुएशन में गवर्नर जनरल अपनी मर्जी से फैसला ले सकता था, उसकी शक्तियां इस एक्ट के थ्रू बढ़ा दी गई थी। The salaries of the staff and board of control was also now charged to the company. कि भाई जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल यहाँ पे सेटअप किया है जो गवर्नमेंट ऑफ इंग्लैंड को रिप्रेजेंट करेगा, इसकी सैलरीज भी अब कंपनी देगी। After all expenses the company had to pay British government 5 lakh rupees from Indian revenue annually. और सारा कुछ हिसाब करने के बाद जो बचा हुआ पैसा होगा उसमें से 5 लाख रुपए सालाना ईस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटिश सरकार को देगी, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी ने इतना करप्शन किया था कि अब ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर बहुत नकेल कस दी इस एक्ट के थ्रू कि 5 लाख रुपए सालाना आपको देना ही देना होगा अंग्रेज सरकार को, तभी आप आगे काम कर पाओगे। Senior company officials were barred from leaving India without permission. कोई भी कंपनी ऑफिशियल जिसने करप्शन किया हो, करप्शन करके भाग ना जाए भारत से कहीं किसी दूसरे देश, इसीलिए इसके ऊपर भी पूरी पाबंदी लगा दी कि कोई भाग नहीं सकता। अगर कोई बिना परमिशन बाहर जाता है तो उसका रेजिग्नेशन माना जाएगा और फिर वो एक कल्प्रिट हो जाएगा। अगर वो कहीं मिल गया तो अंग्रेज सरकार उसके खिलाफ केस चलाएगी और उसको पनिश करेगी। The company was granted the authority to grant licenses to individual and company employees to carry on trade in India. अच्छा, एक चीज़ बहुत ज़्यादा हो रही थी, कहीं ना कहीं कंपनी के ऑफिशियल्स और दूसरे कई यूरोपियंस भारत के अंदर पर्सनली ट्रेड करके प्रॉफिट कमाना चाहते थे और इसी चक्कर में करप्शन भी बहुत बड़ा था। तो इस एक्ट में एक नियम बनाया गया कि अगर कोई ऐसा है जिसको पर्सनली ट्रेड करना है तो कर सकता है, लेकिन उसके लिए उसको एक लाइसेंस लेना पड़ेगा, लाइसेंस लेने के लिए उसको पे करना पड़ेगा और ट्रेड से जो उसको बेनिफिट होगा उस बेनिफिट के बदले में भी उसको टैक्स देना होगा। तो जिस वजह से करप्शन हो रहा था उस वजह को ही लीगलाइज कर दिया ब्रिटिशर्स ने, लेकिन उसको लीगलाइज करके उसके ऊपर रेगुलेशन लगा दिया कि ठीक है आपको ये काम करना है आप करो, लेकिन इसके बदले में हमको टैक्स दे दो, तो आपका भी फायदा हमारा भी फायदा। इस तरह से 1793 का एक्ट और ज़्यादा रेगुलेशंस लेके आता है और कुछ लिबर्टी भी लेके आता है कंपनी ऑफिशियल्स के लिए कि वो फ्री ट्रेड या पर्सनल ट्रेड कर सकते थे एक लाइसेंस लेके।
Charter Act of 1813 passed by British Parliament renewed the East India Company's charter for another 20 years. East India Company commercial activities के अंदर जो काम कर रही थी वो करती रहेगी, ब्रिटिशर्स का एडमिनिस्ट्रेशन या इंडियन पोजीशन का एडमिनिस्ट्रेशन कंटिन्यूड रहेगा अगले 20 साल तक। ईस्ट इंडिया कंपनी की अथॉरिटी को अगले 20 साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया। The act asserted crown sovereignty over British possessions in India. इस एक्ट ने तय कर दिया कि अब जितना भी इंडिया में पोजीशन है अंग्रेजों का, ईस्ट इंडिया कंपनी का, उसकी अल्टीमेट अथॉरिटी ब्रिटिश क्राउन यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास है। कुछ भी प्राइवेट नहीं रह गया अब ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में। Everything they had, they had in India belonged to the British government. Their trade monopoly was ended except for the trade in tea, opium and with the China. अब ईस्ट इंडिया कंपनी की ट्रेड की छूट तो थी, लेकिन उनकी ट्रेड की मोनोपोली को भी खत्म कर दिया इस एक्ट ने। अब ईस्ट इंडिया कंपनी सिर्फ जो इंटरनेशनल ट्रेड करती थी चाय का चाइना के साथ में, उसी के अंदर और अफीम का ट्रेड, अफीम का ट्रेड और चाय के ट्रेड जो चाइना के साथ होते थे, सिर्फ उसी के अंदर मोनोपोली रह गई थी ईस्ट इंडिया कंपनी की। बाकी अब ट्रेड को भी ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अपने कंट्रोल में ले लिया था। तो धीरे-धीरे हर एक्ट के बाद हम देखते जा रहे हैं कि British government East India Company से कंट्रोल एक्वायर करती जा रही है। Another important feature of this act was to grant permission to the missionaries to come to India and engage in religious propagations. याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि 1813 के चार्टर एक्ट के साथ ही अंग्रेज़ों को इस बात, अंग्रेज़ों ने इस सिस्टम को भी शुरू कर दिया था कि अगर कोई क्रिश्चियन मिशनरी आता है भारत में और क्रिश्चियनिटी को प्रोपोगेट करता है तो ईस्ट इंडिया कंपनी उसको सपोर्ट करेगी, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगी और पैट्रनेज प्रोवाइड करेगी ताकि वो क्रिश्चियनिटी को भारत में फैला सके। And the act provided for a financial grant towards the revival of Indian literature. बहुत सारे प्राचीन भारतीय ग्रंथ जिनको ब्रिटिशर्स ट्रांसलेट करते थे, उनसे चीज़ें सीखते थे, इस तरह के कामों को करने के लिए एक फंड जनरेट किया गया कि इस तरह के कामों को रेगुलर, रेगुलरली और रेगुलेशन के साथ किया जाए, और ये प्रोवाइड, ये फाइनेंशियल ग्रांट भी ईस्ट इंडिया कंपनी को ही देना था। इसके साथ अगला चार्टर आता है 1833 का चार्टर। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चार्टर है, इनफैक्ट बाकी चार्टर्स के मुकाबले ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें सबसे पहले तो कंपनी की एक्टिविटीज़ को 20 साल का एक्सटेंशन दिया गया।
चाइना के साथ जो कंपनी ट्रेड करती थी उसका भी एंड कर दिया गया। और इस एक्ट में यह भी तय किया गया कि कोई भी ब्रिटिशर अब भारत में फ्रीली सेटल हो सकता है। लेकिन जो सबसे बड़ा बदलाव इस एक्ट में होता है वो यहाँ पे होता है। As per this act, Governor General of Bengal now became the Governor General of India. He was vested with all the power of civil and military. The power of Governor of Madras and Bombay were deprived. अब जो बॉम्बे और मद्रास के गवर्नर्स थे वो खत्म हो गए और गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल अब पूरे भारत का गवर्नर जनरल हो गया। और उसकी वजह ये थी कि 1833 तक आते आते अंग्रेज़ों ने बंगाल का कॉन्क्वेस्ट कर लिया, मैसूर को डिफीट कर दिया, मराठों को डिफीट कर दिया, राजस्थान के रूलर्स के साथ में सब्सिडरी अलायंसेस साइन कर लिए, मुगल बादशाह को अपना पेंशनर बना लिया। तो एक्चुअली अब ये पूरे भारत में रूल कर रहे थे, इसलिए गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल अब बहुत छोटी पोजीशन हो गई थी और इसलिए गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को अब बनाया गया गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया और सारी सिविल और मिलिट्री अथॉरिटी और पावर अब उसके हाथ में दे दी गई थी। East India then became purely administrative body. East India Company का काम अब सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन रह गया था, न ट्रेड में उनकी मोनोपोली थी और पॉलिटिकली तो उनकी मोनोपोली पहले ही खत्म हो चुकी थी पुराने एक्ट से। अब ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करती थी, सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन का काम करती थी। This law provided company's territory in India to the British Crown and its heir and successors. The act also provided mitigation of slavery existing in India at that time. 1843 में स्लेवरी एक्ट बना था भारत के अंदर, जो प्रोपोगेट यहीं से हुआ था, इसी एक्ट से हुआ था, जिसमें कि अनफॉर्चुनेटली भारत में और दुनिया के कई हिस्सों में इंसानों को खरीदा बेचा जाता था। तो इसको एक इनह्यूमन एक्टिविटी करार देते हुए ब्रिटिशर्स ने भारत में इंसानों के खरीदे और बेचे जाने को कानूनन जुर्म बना दिया, एक इलीगल, एक, एक क्राइम डिक्लेयर कर दिया कि किसी इंसान को खरीदना या बेचना एक क्राइम होता है। और स्लेवरी कि कोई इंसान, कोई इंसान किसी को खरीद के अपना गुलाम बना के रख ले, इसको भी एक क्रिमिनल ऑफेंस बना दिया। और इस तरह एक अच्छी चीज़ यहाँ पे होती है कि इंडिया में स्लेवरी का कानूनन पूरा अंत होता है, लीगली स्लेवरी एंड होती है भारत के अंदर। और फिर आता है charter act of 1853, empowered the British East India Company to retain the territories and the revenues in India in trust of British Crown and not mention its time. जैसे हर बार ईस्ट इंडिया कंपनी के एडमिनिस्ट्रेशन के ड्यूरेशन को 20-20 साल से बढ़ा दिया जाता था, इस बार 1853 के इस चार्टर एक्ट में ये बढ़ा दिया गया, लेकिन कब तक के लिए बढ़ाया गया इसको मेंशन नहीं किया गया, बस बढ़ा दिया गया था अनसर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के लिए। वो एक साल भी हो सकता था और 50 साल भी हो सकता था, तो इस बार टाइम मेंशन नहीं किया, जो हमेशा 20-20 साल से बढ़ा देते थे।
It established Indian Legislative Council and it adopted the procedure of the British Parliament. The civil services was open to Indians. अब क्या हो रहा था, बाय दिस टाइम इंडियंस की डिमांड, अब अंग्रेज़ों ने ये मानना शुरू कर दिया था कि इंडिया हमारे एम्पायर का हिस्सा है, तो इंडिया को और अच्छे से फंक्शन करने के लिए पार्लियामेंट्री सिस्टम उन्होंने भारत में बना दिया था, जिसको वो कहते थे द इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल, जहां पे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया होता था और उसके काउंसिल के मेंबर्स होते थे बहुत सारे। और ये लोग भारत को वैसे ही फंक्शन करते थे जैसे कि पार्लियामेंट से खुद अंग्रेज सरकार लंदन में अपने एम्पायर को फंक्शन करती थी। तो आज जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है भारत के अंदर, उसका फोर रनर सबसे पहली बार भारत में ये इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल ही बना था। साथ ही साथ इंडियन सिविल सर्विसेज भी भारतीयों के लिए ओपन कर दी गई थी इस एक्ट के द्वारा। हालांकि इंडियंस के लिए बहुत टफ होता था उस समय सिविल सर्विसेज को क्रैक करना, क्योंकि पेपर्स ऐसे सब्जेक्ट्स के होते थे जो इंडियन नहीं होते थे। Greek literature, Latin literature, English literature जैसे सब्जेक्ट्स हुआ करते थे। European philosophy, ancient European world ऐसे सब्जेक्ट्स हुआ करते थे। उसकी प्रॉपर नोट्स और बुक्स अवेलेबल नहीं होती थी भारत में। एज लिमिट इंडियंस के लिए बहुत कम होती थी एग्जाम में अपीयर करने के लिए। तो इन सब चीज़ों के चलते इंडियंस के लिए मुश्किल तो बहुत था सिविल सर्विसेज ज्वाइन करना, ऑफिसर बनना, लेकिन फिर भी वो ओपन कर दिया गया था भारतीयों के लिए इस एक्ट के द्वारा। This ended the system of appointment by recommendation and started a system of open and fair competition. कि इससे पहले ऑफिसर्स की पोजीशंस के लिए जो अपॉइंटमेंट होते थे वो अपॉइंटमेंट किसी सीनियर ऑफिसर के रिकमेंडेशन पे हो जाते थे, लेकिन अब ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम का सिस्टम लागू करके ये रिकमेंडेशन के बेसिस पे होने वाले अपॉइंटमेंट्स के सिस्टम को पूरी तरह कैंसिल कर दिया गया, इसको एंड कर दिया गया। The new provinces of Sindh and Punjab were added. दो नए प्रांत बनाए गए, सिंध और पंजाब। It could also appoint a lieutenant governor for these provinces. और इन जैसे हर प्रोविंस में गवर्नर होता था जो अल्टीमेटली सबॉर्डिनेट होता था गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का, लेकिन कुछ छोटे छोटे प्रोविंसेस होते थे जहां पे गवर्नर की जगह लेफ्टिनेंट गवर्नर फंक्शन करता था। तो पंजाब और सिंध के लिए लेफ्टिनेंट गवर्नर भी बनाए गए। It also led to the creation of Assam. Assam के राज्य का भी क्रिएशन इसी एक्ट के द्वारा होता है। तो इस तरह ब्रिटिशर्स बहुत सारे Land Revenue Systems और बहुत सारे एक्ट्स के थ्रू भारत को इफेक्टिवली कंट्रोल करना शुरू करते हैं। लेकिन ये सारे लेजिस्लेशंस का, Land Revenue Systems का, ब्रिटिशर्स के इंडिया में कॉन्क्वेस्ट के रिपरकशंस भी होते हैं कि बहुत सारे इंडियंस इसके अगेंस्ट रेबेलियन करते हैं, आर्म्ड रेबेलियन करते हैं, जो कि आने वाले चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही करेंगे। Thank you very much. जय हिंद।